Hey guys, welcome to the class. This is me Abhishek Sahu. आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए ग्रेविटेशन का वन शॉट। ये हमारा Class11 Physics का Chapter 8 है और इस वन शॉट में आपको ग्रेविटेशन की पूरी फील, पूरी खुशबू, पूरा रस आपको इस वीडियो में मिलेगा। जब आप इस वीडियो के एंड में पहुंचोगे तो हर बार की तरह आज भी कमेंट सेक्शन में लिख करके जाओगे, सर मुझे मजा आ गया, ग्रेविटेशन में तो कुछ भी नहीं था, इतना आसान है ग्रेविटेशन कि आपको बस मजा आएगा। परम आनंद की खुशबू आज को आज आपको इस लेक्चर से मिलने वाली है। So without wasting time let's get started. But before that, अगर आप चाहते हैं कि इस चैप्टर के एकदम आसान भाषा में, बिल्कुल एकदम आसान आसान भाषा में अगर आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको हमारा जो Telegram channel Abhishek Sahu sir physics उसको ज्वाइन कर लेना है और यहां से यहां से आप नोट्स डाउनलोड कर लें। मैंने बहुत टाइम लगाया, चार पांच घंटे मुझे लग गए और तब जाकर के हमने जो है नोट्स को तैयार कर पाया। तो आप इसको जरूर से डाउनलोड करें सो that मेरी मेहनत आपके पास तक पहुंच पाए। और याद रखना, जब आप इस चैप्टर के एंड में पहुंचोगे ना आज इस वीडियो के, तो आप जरूर से कहके जाओगे सर मजा आ गया। और ये मजा मैं भारत के हर स्टूडेंट को देना चाहता हूं जिसको इसमें मजा ग्रेविटेशन में नहीं आ रहा है। सो स्टार्ट कर दें, चलिए भाई। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे यहां पर आज कि भाई हमने 11th class की जब हमारी शुरुआत हुई थी तो फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि हमारे नेचर में बेसिकली चार टाइप के फंडामेंटल फोर्सेस पाए जाते हैं, है ना। उनमें से फर्स्ट टाइप है Gravitational force, सेकंड है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, थर्ड है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स और फोर्थ है वीक न्यूक्लियर फोर्स। शुरुआत करें अगर जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स से, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स चार्ज पार्टिकल के बीच में लगता है, वो रेस्ट चार्ज, मूविंग चार्ज कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। बेसिकली ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फोर्स से मिलकर के बना हुआ है। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स लगता है, जैसे अगर हम बात करें एक एटम के अंदर न्यूक्लियस होती है और न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन और प्रोटॉन होते हैं, तो इनसाइड न्यूक्लियस मैं बोल सकता हूं कि स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स कहां लग रहा है, इनसाइड न्यूक्लियस जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो फोर्स लग रहा है उसको हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। तभी तो इतना स्ट्रॉन्ग फोर्स लग रहा है, तभी तो न्यूक्लियस के अंदर से न्यूट्रॉन प्रोटॉन बाहर नहीं आते हैं, ठीक है। नाउ आगे तीसरा फोर्स, जो चौथा फोर्स मैं इसको बोल सकता हूं, ये होता है वीक न्यूक्लियर फोर्स। देखो क्या होता है, जब किसी एटम की न्यूक्लियस जब बहुत भारी हो जाती है तो उसमें से क्या होता है, कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल निकलने लगते हैं। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रेडियो एक्टिव डिके, ठीक है। और रेडियो एक्टिव डिके के दौरान जब सब एटॉमिक पार्टिकल निकलते हैं तो इन दोनों इन पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स लगता है इसको हम बोलते हैं वीक न्यूक्लियर फोर्स। अब चौथा आ गया जिस पर हम आज जो है एक घंटे बिताने हैं, तो इसको हम बोलते हैं Gravitational force. Gravitational force इस दुनिया का सबसे वीकेस्ट फोर्स है और ये कहां लगता है, बिटवीन टू मासेस। कहां लगता है भाई, बिटवीन टू मासेस। इसका मतलब यह है कि भाई अगर आप यहां बैठे हो और बाहर कोई इंसान बैठा हुआ है, जानवर बैठा हुआ है, पत्थर है, पेड़ है, पौधे हैं, हाँ कुछ भी है, कचरा गाड़ी क्यों ना खड़ी है, तो वो भी आपको खींच रही है, आजा आजा, तू है प्यार मेरा, है कि नहीं? तो कहने का मतलब ये हुआ कचड़ा गाड़ी और आपके बीच में भी लग रहा है Gravitational force. बोला सर मैं तो खिंच के नहीं जा रहा हूं उस साइड, लेकिन Gravitational force इस दुनिया का, इस नेचर का सबसे वीकेस्ट फोर्स है। कैसा फोर्स है? सबसे वीकेस्ट फोर्स है। इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि Gravitational force को हम फील नहीं कर पा रहे हैं। देखो बच्चों, ऐसा है कि भाई इस दुनिया में बहुत सारी चीजें हैं जो हमें फील नहीं होती हैं, जो हमें दिखाई नहीं पड़ती हैं, लेकिन होती हैं। मैं आपको एग्जांपल के तौर पर जैसे जैसे बताओ कि अगर मुझे फंगल इंफेक्शन हो जाए तो अभी मैं इसको अपने नेकेड आई से नहीं देख सकता हूं ना, नहीं देख पा रहा हूं ना, इसको लैब में देख पाऊंगा मैं। बात समझ में आ रही है? तो मुझे तो जब पता पड़ेगा जब मैं खुजाने लगूंगा, है कि नहीं? तो इसी तरीके से Gravitational force हम इस तरह से जनरली फील नहीं कर पाते, लेकिन इस पर बेस बहुत सारे फेनोमेना हमारे इस दुनिया में हैं जो हो रहे हैं। जैसे कि आ, जैसे कि भाई अर्थ सन के अराउंड लगातार इतने सालों से क्यों घूम पा रहा है, घूम पा रही है, है कि नहीं? या बाकी के प्लेनेट, उसका कारण यह है कि भाई आपस में सभी प्लेनेट के बीच में Gravitational force लगता है। मैं अभी डिस्कशन कर लेता हूं, आपको सारी चीज समझ में आ जाएंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Gravitational force क्या है। देखिए मैंने आपसे कहा Gravitational force या सिंपल ग्रेविटेशन क्या है, तो ग्रेविटेशन एक फोर्स है जो कि किसी भी दो बॉडीज के बीच में लग सकता है, चाहे वो कचड़ा गाड़ी और मैं ही क्यों ना हूं, जिनके पास मास मतलब मैटर, मटेरियल होना चाहिए। बोला सर तो किसी के बीच में लग सकता है क्या सच में? हाँ जी बिल्कुल। देखो ये मास और ये मास, हाँ, इन दोनों के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है। ये फोर्स दुनिया का सबसे वीकेस्ट फोर्स है, इसलिए हम इसको फील तो नहीं कर सकते, लेकिन ये लगता है और हम इसको लैब में आसानी से आ, किसी भी एक्सपेरिमेंट के थ्रू प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, नाउ देखिए जरा आगे हम बात करते हैं कि ऑब्जेक्ट जितना दूर होगा वो फोर्स उतना कम लगता चला जाएगा। इसको हम न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन में पढ़ेंगे। ठीक है, नाउ अभी समझिए, तो दो मासेस के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है यह Gravitational force. ठीक, अब एक और टर्म आता है जिसको हम बोलते हैं ग्रेविटी। अब ग्रेविटी क्या होता है, तो देखो कोई भी मास जिस पर अर्थ फोर्स लगाए, जो हमारी अर्थ है, अर्थ के द्वारा लगाए जाने वाला Gravitational force, force of attraction किसी भी मास पर, किसी भी मैटर पे कहलाता है ग्रेविटी। क्या कहलाता है? ग्रेविटी। ठीक है, near the surface of earth. Now इसके बाद हमने यह भी तो पढ़ा है कि जैसे मान के चलिए अगर आप किसी बॉडी को अर्थ से ऊपर फेंकते हैं तो ये वापस अर्थ पे आ जाती है, है कि नहीं? वापस अर्थ पे आती है क्योंकि अर्थ फोर्स लगा रही होती है, और जब जब फोर्स लगता है, जब जब फोर्स लगता है उस पे लगता है एक्सेलरेशन, है कि नहीं? उसकी वेलोसिटी बदलती है, एक्सेलरेशन होती है। तो ये जो एक्सेलरेशन हुई किस कारण से हुई? बोला अर्थ की ग्रेविटी के कारण, इसलिए हम इसको बोलते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। क्या बोलते हैं? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और इसको हम स्मॉल जी से यहां पर रिप्रेजेंट करते हैं। समझ में आ गया? तो ग्रेविटी है अर्थ का Gravitational force और ग्रेविटेशन है किसी भी दो मासेस, किसी भी दो बॉडीज के बीच में लगने वाला फोर्स।
आगे हम बढ़ेंगे तो भाई अभी हमने कहा कि फोर्स ये कितना लग रहा होगा, हम इसको क्यों फील नहीं कर पा रहे हैं, तो बेसिकली ये फोर्स जो है दो बॉडीज के बीच में बहुत कम लगता है। आपको भी आइडिया होगा सर, तो इसका मतलब यह है कि मैं यहां बैठा हूं, कटरीना कैफ वहां है, तो हम दोनों के बीच में ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा होगा क्या? अरे बिल्कुल लग रहा होगा, लेकिन ये फोर्स कितना होगा अभी मैं आपको बता देता हूं, है कि नहीं? चलिए भाई देखो जरा, तो यहां पे समझना कि न्यूटन ने इस बारे में, आप जानते हो कि ग्रेविटेशन की जो जनक है, जो, जो पिताश्री है वो कौन है? भाई देखो, पहले जो ऋषि मुनियों ने भारत के तो दिया ही हुआ था, लेकिन अभी हमें पढ़ना है न्यूटन का लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, है कि नहीं? तो न्यूटन के बारे में जो है ज्यादा बातें कही जा रही हैं, तो हम ये मानते हैं, और उसने जो है काफी सारी स्टडी जो हम कही वही हम बुक्स में पढ़ रहे हैं। तो न्यूटन ने प्लैनेट्स के लिए, या मैं कहूं सॉरी, न्यूटन ने दो मासेस के बीच में कितना ग्रेविटेशन फोर्स लगेगा ये उसने बताया, और इसके बारे में काफी सारी बातें न्यूटन ने कही। तो देखो, अगर मेरे पास दो मासेस हैं, एक मास m1 है और दूसरा मास m2 है, और इन दोनों के बीच में कुछ भी सेपरेशन स्मॉल r है, तो इन दोनों के बीच में कितना फोर्स लगेगा ये न्यूटन ने बताया। न्यूटन ने कहा कि force between force between these two mass these two masses is directly proportional to the product, मतलब multiply of these two masses. ये मैंने यहां पे लिख करके रखा हुआ है, to the product of magnitude, मतलब वैल्यू ऑफ their masses, ठीक है। नाउ इसके बाद इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू the, आगे क्या कहा है न्यूटन ने? न्यूटन ने कहा कि भाई इन दोनों मासेस के बीच में जितनी डिस्टेंस होगी उस डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल इनवर्सली प्रोपोर्शनल जो है फोर्स लगेगा, हाँ, या inversely proportional inverse square law को फोर्स फॉलो करेगा। इसका मतलब क्या होता है सर, ये मुझे बता दो तो मुझे मजा आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि मान के चलो कि दो चार्जेस के बीच में, सॉरी दो मासेस के बीच में अभी फोर्स लग रहा है कि भाई अभी फोर्स लग रहा है हंड्रेड न्यूटन। अगर आपने डिस्टेंस को और इन दोनों चार्ज के बीच की डिस्टेंस अभी वन मीटर, अब मान के चलो आपने डिस्टेंस को कर दिया डबल, कुछ चेंज नहीं किया, सिर्फ डिस्टेंस को आपने वन मीटर की जगह टू मीटर कर दिया। तो न्यूटन ने यह कहा था कि अगर आप डिस्टेंस को डबल कर दोगे तो जो फोर्स जो होगा ये इसके डबल के स्क्वायर टाइम्स कम हो जाएगा, मतलब फोर्स इसके वन बाय फोर टाइम्स हो जाएगा। तो पहले अगर हंड्रेड लग रहा था तो अब कितना लगेगा, अब लगेगा हंड्रेड बाय फोर, मतलब ट्वेंटी फाइव न्यूटन। समझो चार गुना कम हो जाएगा। मान के चलो कि पहले वाली कंपैरिजन में मान के चलो कि भाई अगर न्यूटन ने कहा कि भाई अगर आप डिस्टेंस को कर देंगे तीन गुना, तो मान के चलो पहले वाले केस में फोर्स लग रहा था हंड्रेड न्यूटन और आपने डिस्टेंस को कर दिया तीन गुना, तो अभी क्या होगा सर, अभी कुछ ऐसा हो जाएगा कि फोर्स इस थ्री के स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा, है कि नहीं? तो आप यहां पे बोलोगे कि फोर्स कितना कम हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा nine, one by nine times हो जाएगा, मतलब नौ गुना कम। तो अब फोर्स कितना लगेगा, हंड्रेड बाय नाइन न्यूटन। कहने का मतलब यह हुआ कि न्यूटन ने ऑब्जेक्ट्स पर, मासेस पर एक्सपेरिमेंट किया, खूब सारी स्टडी करी और उसके बाद इस कंक्लूजन पे वो पहुंचा कि जो फोर्स जो है ग्रेविटेशन फोर्स, ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। इनवर्स मतलब उल्टा, स्क्वायर मतलब उल्टे का स्क्वायर, समझ गए। अगर मैं इन दोनों के बीच में चार गुना डिस्टेंस को बढ़ा दूंगा तो फोर्स फोर के स्क्वायर टाइम्स, चार के स्क्वायर टाइम्स, मतलब सोलह गुना कम हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो ये हुए न्यूटन की दो जरूरी बातें। अब हम इन दोनों जरूरी बातों को यहां पे कंबाइन करेंगे और हमें यहां पे मिलेगा m1 m2, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और ये है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, है कि नहीं अपॉन में। इसके बाद हम इसको यहां तक पहुंचाएंगे और इसको लिखेंगे F is directly proportional. अब प्रोपोर्शनलिटी साइन जब हटेगा तो आप जानते हैं यहां पर एक कांस्टेंट आएगा, इसको हम बोलते हैं प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट और इसका नाम होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। ये हो गया m1 m2 upon R square. बोलो हाँ, बोलो हाँ, समझ में आ रहा है सर? देखिए जरा, इस कैपिटल जी को मैंने क्या बोला, इसको मैंने बोला यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, है कि नहीं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। बहुत सही, बहुत सही भैया, बहुत सही। अभी देखो क्या है, अभी यहां पर यह है कि इस कैपिटल जी की कुछ वैल्यू होती है। इस कैपिटल जी की वैल्यू क्या है, एक्चुअल में ये वैल्यू कैवेंडिश एक्सपेरिमेंट से हमें मिलती है, जिसको अभी हमें ध्यान नहीं देना है। कैपिटल जी की वैल्यू होती है six point six seven into ten to the power minus eleven, unit है newton metre square KG minus two. Sir ये यूनिट कहां से आई, तो ये यूनिट यहां से आई है कि अगर मैं यहां से इस कैपिटल जी को यहीं पे रखूं तो कितना हो जाएगा, F R square upon M one M two और इज इक्वल टू में बचेगा कैपिटल जी, ठीक है, कैपिटल जी। तो कैपिटल जी की यूनिट यहां से इस फॉर्मूले से बनी, तो एफ की जगह न्यूटन, आर की जगह मीटर स्क्वायर अपॉन में M one into M two मतलब केजी इंटू केजी। तो इस तरह से हमने ये वाली यूनिट बना दी। याद रखना यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये इस कांस्टेंट के पास यूनिट होती है और आप इसको बढ़िया से ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगर आपको इसकी डायमेंशन भी याद करनी है तो मैं ऐसे बता देता हूं कि भाई डायमेंशनल फॉर्मूला इसका बनता है माइनस एक सौ बत्तीस M minus one L cube T minus two, ठीक है। नाउ माइनस एक सौ बत्तीस बना के देख लेना, या फिर newton metre square KG minus two, तो न्यूटन का होता है M L minus two, M L T minus two, metre square का हो गया L square, KG minus two, ठीक है। तो केजी माइनस टू का मतलब मास का आ, M minus two, KG का मतलब मास और मास के ऊपर पावर माइनस टू, तो M minus one L cube और टी माइनस टू। इस तरीके से आप इसका डायमेंशनल फॉर्मूला भी बना सकते हो। बोलो कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए भाई आगे बढ़ जाएंगे थोड़ा सा। अब देखिए जरा ग्रेविटेशन, तो ये बात न्यूटन ने गई थी, तो अब मान के चलो कि आपने कहा सर मेरे बीच में और कचड़े गाड़ी के बीच में क्यों फोर्स नहीं लग रहा है, है कि नहीं, मुझे क्यों नहीं उससे प्यार हुआ चला जा रहा है, मैं उसके प्यार में क्यों खिंचा नहीं चला जा रहा हूं, है कि नहीं? तो मान के चलो कि भाई यहां से हमने कहा कि ये force of attraction between you and कचड़ा गाड़ी निकाल लेते हैं, तो capital G M one M two upon R square. अभी देखना capital F is equal to G की वैल्यू कितनी है, जी की वैल्यू हो जाएगी six point six seven ten to power minus eleven. इसके बाद एम वन की जगह एम वन मतलब मान के चलो आपका मास कितना होगा, मैं चलो ऐसे मान लेता हूं आपका मास हो गया सौ केजी, बहुत सारा मास मान लिया आपके पास, ठीक है, फोर्स है न्यूटन में ले आएंगे तो हंड्रेड आपका हो गया। अब वो कचरा गाड़ी बाहर खड़ी है, बोला सर उसका मास कितना मान ले, चलो उसका मास मान लेता हूं मैं हजार केजी, ठीक। अब बोला सर मुझसे वो कितनी दूर है, तो मान सकते हैं कि भाई आपसे वो आ, दस मीटर दूर है, ठीक है, टेन मीटर, तो फॉर्मूला का आर स्क्वायर, तो टेन इंटू टेन में कर दूंगा, तो यहां से अगर मैं फोर्स निकालूंगा तो कितना निकलेगा, यहां से ये कटा, F is equal to six point six seven into ten to the power minus eight newton. मतलब भाई साहब आप कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि आपके और उसके बीच में इतना इतना फोर्स लग रहा है, कितनी जीरो, एक दो तीन चार पांच छह सात और ये आठ, ठीक है, इतना जो है यहां पे, ठीक है, हाँ जी भाई पॉइंट लगा दो यहां पे कहीं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक, चलिए एक जीरो और आ जाने दो, समझे, इतना न्यूटन का फोर्स लग रहा है। सोच लो भैया आप दोनों के बीच में कितना प्यार है, point zero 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 सात आठ सात जीरो लगा के छह लिख देना है, है नहीं, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो रहा हो तो माफ कर देना मुझे, ठीक है। तो इतना कम न्यूटन का फोर्स यहां पे लग रहा है, समझे। इसलिए आप बोला सर मेरे और कटरीना कैफ के बीच में लग रहा है क्या, अब लगा लो, अगर मान के चलो मुंबई है और मुंबई आपसे एक हजार किलोमीटर दूर है, तो मतलब डिस्टेंस आप दोनों के बीच में कितनी है, वन थाउजेंड, तो वन थाउजेंड का स्क्वायर कर दो, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, टेन टू the power six, वो टेन टू पावर सिक्स ऊपर मतलब और वैल्यू बड़ी हो जाएगी, ये मतलब और, और जो है फोर्स की वैल्यू कम हो जाएगी। तो भले ही वो आपको खींचे लेकिन आप खींचोगे नहीं, समझे कि नहीं समझे ना। अभी देखिए जरा properties of gravitational force. Gravitational force की कुछ प्रॉपर्टी है सर, क्या प्रॉपर्टी है ग्रेविटेशनल फोर्स की? तो ग्रेविटेशनल फोर्स की कुछ प्रॉपर्टीज हैं, जैसे कि आप ये बोल सकते हैं कि Gravitational force हमेशा दो बॉडीज के सेंटर को अट्रैक्ट करता है। कभी भी मतलब जैसे हमारे स्कूल में एक सर थे, वो क्या करते थे कि अगर आपने होमवर्क नहीं करा तो वो ना बच्चे का बेल्ट पकड़ते, चाहे भले ही खुल जाए, छोटे बच्चे की क्या जरूरत होती है, बेल्ट पकड़ के पहले खींचते थे, फिर जो है उसको जो है कान पकड़ के जो है खींचते थे।
है कि नहीं? तो बेल्ट पकड़े खींचना मतलब सेंट्रल फोर्स, नाभि पर लग रहा है ना, centre of mass, central force. और कान पकड़े खींचना मतलब इंसान ऐसे खींचता है, है कि नहीं? मतलब उसको हम बोलते हैं टेंजेंशियल फोर्स। तो कान पकड़े खींचना टेंजेंशियल और कमर पकड़े खींचना सेंट्रल फोर्स। तो बताओ जरा Gravitational force कैसा फोर्स है? Gravitation force centre to centre attract करता है, कमर पकड़ के खींच लेता है। समझे कि नहीं समझे? है कि नहीं? बताओ जरा, समझ में आया? तो Gravitational force कैसा है? ये सेंट्रल फोर्स है, ये हमेशा बॉडीज के सेंटर को अट्रैक्ट करता है, समझे? Now gravitation force conservative force है। भाई मैंने कहा कि भाई आपके और कैटरीना कैफ के बीच के डिस्टेंस 1000 किलोमीटर है, तो आपको करना है, आप गलियों को काउंट नहीं करोगे, बोलो सीधे हमारे प्यार के बीच में कोई आना नहीं चाहिए, विक्की कौशल को हटा देंगे, है कि नहीं? तो कहने का मतलब ये हुआ कि यहां पे आपको समझना है Gravitation force कंजर्वेटिव फोर्स है, मतलब ये पाथ पर डिपेंड नहीं करता, ये बिल्कुल सेंटर टू सेंटर के बीच जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस उस पर डिपेंड करता है बस, ठीक है ना। आगे, it is a mutual force of attraction. ये कैसा फोर्स है? म्यूचुअल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का मतलब यह है कि भाई दोनों के बीच में बराबर प्यार है। इसका मतलब यह हुआ कि एक ये फोर्स और एक ये फोर्स, बात समझना। अगर ये बॉडी, सुनो, अगर ये बॉडी भले ही बहुत बड़ी है तो मास तो दोनों के पास है, मास तो दोनों के पास है, इसके पास ज्यादा मास हो गया कैपिटल एम, इसके पास कम मास हो गया, तो दोनों ही एक दूसरे के सेंटर को अट्रैक्ट करेंगे। लेकिन अगर दोनों के बीच में जो फोर्स है ना वो सेम होगा, ऐसा नहीं कि भाई इसके पास ज्यादा मास है तो पकड़ के घसीट दे, इसको पकड़ के खींच दे। अगर ऐसा होता तो हम सारे धरती में घुस जाते, क्योंकि हम तो धरती पे कम फोर्स लगा पा रहे हैं, है कि नहीं? लेकिन धरती अपन पर ज्यादा फोर्स लगा रही है तो अपन तो घुस जाते सारे के सारे, है कि नहीं? बात समझ में आई? तो ये कैसा फोर्स है? म्यूचुअल फोर्स है, दोनों के बीच में कॉमन फोर्स है, बराबर का फोर्स लगता है, है कि नहीं? कोई ना ज्यादा कोई ना कम लगाएगा, ठीक। Gravitation force does not depend on the absence of presence of third mass. इसका मतलब यह है कि अगर हम दोनों को प्यार है तो हमें तीसरे से मतलब नहीं है, है कि नहीं? बात समझ में आ रही है? बोला तीसरा कोई भी बैठा हो अपने को मतलब नहीं। तो ग्रेविटेशन फोर्स भी कहता है, इसको अपन बोलते हैं सुपर पोजिशन प्रिंसिपल। क्या बोलते हैं? फास्ट क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं सुपर पोजिशन प्रिंसिपल। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि मान के चलो अगर इन दोनों के बीच में 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, अब तीसरा आ गया, बताओ कौन, नाम बोलो इसका, <laughs> विक्की कौशल, ठीक है। अब अगर ये तीसरा आ गया तो अब, अब क्या है ना, अब इन दोनों के बीच में 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, ये ठीक है। अब ये अपनी शेयरिंग इसके साथ कर सकता है, ये अब इन दोनों के बीच में मान के 5 न्यूटन का लग रहा है, तो इसके आ जाने से इन दोनों के बीच के फोर्स पर कोई इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि भाई फॉर्मूला ये कहता है F is equal to G M M, मतलब छोटा मास बड़ा मास अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। तो भाई किसी के आ जाने से इन दोनों के मासेस और डिस्टेंस की वैल्यू कम नहीं हो रही है ना, तो फिर इन दोनों के बीच का इफेक्ट नहीं चेंज होगा, है क्या नहीं? इसको अपन बोलते हैं कि जो Gravitational force है ये किसी थर्ड मास के प्रेजेंस और एब्सेंस पर डिपेंड नहीं करता, ये सिर्फ दोनों के मास और दोनों के बीच के डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, है कि नहीं? चलिए भाई बहुत सही, आगे हम बढ़ जाएंगे। अब हम आगे पढ़ेंगे शेल थ्योरम। क्या शेल थ्योरम क्या होती है? तो सर देखो शेल थ्योरम क्या है, ये बेसिकली आप समझते हो कि कोई भी जो है अपने पास स्फीयर है, ये हॉलो है, अपन इसको हॉलो शेल बोलेंगे, सॉलिड है तो अपन इसको सॉलिड स्फीयर बोल सकते हैं, है कि नहीं, सॉलिड शेल बोल सकते हैं। नाउ अभी शेल थ्योरम ये कहती है कि मान के चलो कि भाई आपके पास एक हॉलो स्फीयर है। कैसा स्फीयर है ये? आपके पास एक हॉलो स्फीयर है, समझना बात को ध्यान से, ये आपके पास एक हॉलो स्फीयर है। अब ये आपके पास कैपिटल एम है, मतलब बड़ा वाला मास, और ये आपके पास छोटा वाला मास। अभी क्या होता है कि अब ये हॉलो है, खाली है, है कि नहीं, खाली है ना, और ये स्मॉल मास है, तो पूछ रहा है इन दोनों बीच में कितना फोर्स लगेगा। तो इन दोनों बीच में फोर्स लगेगा capital M G capital M small M upon दोनों बीच की डिस्टेंस का स्क्वायर। सवाल ये आता है कि सर डिस्टेंस कौन सी लेनी है, मास तो सेंटर पे बिल्कुल नहीं है क्योंकि ये हॉलो है। तो शेल थ्योरम यही कहती है कि भले ही ये जो मास है ये सेंटर पे नहीं है, लेकिन स्फेरिकल शेल ऐसे एक्ट करेगी, ऐसे बिहेव करेगी जैसे मानो के सारा का सारा सारा का सारा का मास इसके सेंटर पे रखा हो। तो हमेशा डिस्टेंस कहां से लेनी है सॉलिड की? सेंटर से, क्योंकि ग्रेविटेशन फोर्स है सेंट्रल फोर्स। चलिए बहुत सही। और, और अब अगर मास जो है इसके अंदर रखा है तो बेसिकली ये जो मास है हॉलो के अंदर, बेसिकली ये जो मास है अब इस पर कोई भी फोर्स नहीं लगेगा क्योंकि ये सारे मास के अंदर है, और जो है अगर ये सारे के सारे मास के अंदर है और एक्चुअल में ये ऐसे बिहेव करता है कि मास सेंटर पर रखा है, लेकिन सेंटर पर रखा तो है नहीं, तो अभी इस पे फोर्स क्या लगेगा? जीरो, क्योंकि जब ये इसके अंदर पहुंच जाएगा then it will be the part of the system. ठीक है, तो शेल थ्योरम ये कहती है कि जब आप एक हॉलो स्फीयर के अंदर हो तो इसके कारण कोई फोर्स नहीं लगेगा इस पे। लेकिन हाँ, लेकिन हाँ मैं आपको बता दूं कि बाहर कोई ऑब्जेक्ट अगर रखा हुआ है तो वो इस पर फोर्स लगा सकता है, लेकिन इस खुद के कारण इस पर फोर्स नहीं लगेगा। ये शेल थ्योरम कहती है, है क्या नहीं? ये शेल थ्योरम बोलती है। बात समझ में आ रही है? क्योंकि सेंटर पे यहां पे कोई मास है ही नहीं तो उस पर फोर्स लगाएगा कौन? बात समझ में आ रही है ना? चलिए भाई बहुत सही, मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो रहा हो, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना यार, है कि नहीं? थोड़ी सी एनर्जी का मुझे लगना चाहिए कि हाँ 20 मिनट में जो है आपको कुछ ना कुछ क्लियर हुआ होगा। अभी हम बात करेंगे कि शेल थ्योरम में सॉलिड वाली जो है, सॉलिड शेल के लिए, सॉलिड स्फीयर के लिए क्या होता है। तो मान के चलो कि अगर कोई मास बाहर है तो फोर्स कितना लगेगा, वही capital G M M upon R square. Although ये वाले केस में मास की वैल्यू कुछ और होगी, इसमें मास की वैल्यू कुछ और होगी, लेकिन अगर मास सेंटर पे मतलब अंदर रखा है तो, तो क्या होगा सर? तो इसका मतलब है कि जो सेंटर से जो मास है यहां तक का वो तो फोर्स लगाएगा, लेकिन बाहर आप जो इतना सारा मास देख रहे हो इसका ग्रेविटेशन फोर्स पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। ये बात समझ, इसका ग्रेविटेशन फोर्स पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो सिर्फ मैं ये बोल सकता हूं कि ये पूरा मास इस पे फोर्स नहीं लगाएगा, सिर्फ एम डैश इस पे फोर्स लगाएगा। और एम डैश क्या है भाई? एम डैश मास का फॉर्मूला होता है volume into density, volume into density. तो हमेशा याद रखिए डेंसिटी जो है, डेंसिटी जो है ये M dash is equal to density, तो हमेशा क्या रहेगी, पूरे के लिए सेम रहेगी, चाहे इतने पोर्शन, हमेशा डेंसिटी पूरी बॉडी के कैसी रहती है, सेम रहती है, अगर बॉडी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड वाली मास की है तो, है ना। Now volume का फॉर्मूला फोर बाय थ्री पाई आर क्यूब, मतलब रेडियस का क्यूब। तो अगर यहां से लेके यहां तक की रेडियस are dash है या मैं कहूं आर है, तो या, ये हो जाएगा आर क्यूब। और अगर ये वाली या आर वन नाम दे दूं और पूरी डिस्टेंस अगर are to है तो are to नहीं लेंगे, क्योंकि मास सिर्फ अंदर यहां तक का इतनी रेडियस वाला मास ही इस पे फोर्स लगाएगा, बाकी का नहीं लगाएगा। समझ में आ रही है बात? बाकी का मास इस पे फोर्स नहीं लगाएगा, ठीक है। तो जो मास इसके अंदर होगा, इस रेडियस के अंदर होगा, सिर्फ वही मास इस पे फोर्स लगा सकता है। तो मैं यहां पे लिख दूंगा कि सिर्फ आर वन रेडियस वाला मास ही फोर्स लगाएगा। मास का फॉर्मूला वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, और वॉल्यूम होगा स्फीयर का four by three pi into radius का क्यूब। तो रेडियस यहां पे आर वन वाली रेडियस का ये इफेक्ट होगा और are to वाली का नहीं होगा, सिंपल सी बात है। तो ये शेल थ्योरम हमसे कहती है। आगे हम बात करेंगे value of acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity की वैल्यू या हम स्मॉल जी की वैल्यू या इसके लिए डेरिवेशन कैसे करते हैं। देखो सिंपल सी बात है, ये मेरे पास अर्थ है, ठीक, अर्थ की रेडियस क्या है, स्मॉल are या कैपिटल आर, ठीक है। अब ऊपर से कोई मास अगर नीचे गिरता है तो भाई ऑब्वियस सी बात है अर्थ इसको पकड़ के फोर्स लगा रही है। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन। अब अर्थ किससे खींचती है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से। तो भाई एक ही जगह क्या हो जाएगा, जी। तो आपने क्या लिखा कि भाई जो फोर्स है दो ऑब्जेक्ट के बीच में, लेट से अर्थ का मास कैपिटल एम और इस ऑब्जेक्ट का मास जो नीचे गिर रहा है उसका मास स्मॉल एम, तो कैपिटल एफ जो फोर्स लग रहा है that is capital G M M upon R square. हम ये मान के चलते हैं कि भाई जो ऑब्जेक्ट जनरली अर्थ की सरफेस पे 50 फीट 100 फीट एक, जो है 1 किलोमीटर यहां तक होगा ना, तो हम कैपिटल देखो अर्थ की रेडियस 400 होती है, अब इसमें आप 100-200 फीट ऐड भी कर दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप इस रेडियस को कैपिटल आर ही लेंगे। नाउ अभी देखो, तो अभी मैंने आपको बताया कि एफ इज इक्वल टू क्या, एम जी, क्योंकि ये जी एक्सेलरेशन के साथ नीचे आ रही है। तो यहां से एम से एम कट जाएगा और आप ये पाएंगे, बढ़िया से काटना चाहिए ना सर, तो आप ये पाएंगे कि m से m cut गया, स्मॉल g की वैल्यू क्या आ गई, capital G M upon R square. बहुत सही, तो ये आप याद रखेंगे क्या, capital G M upon R square. यहां से G M is equal to small G R square, ये वैल्यू भी आती है जिसको हम escape velocity and orbital velocity में यूज करेंगे। सो, आगे बढ़ जाए भाई, variation in acceleration due to gravity. अब देखो जरा, हमने क्या कहा कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू कितनी है, तो जनरली हम यह जानते हैं कि अर्थ की सरफेस पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू है that is 9.81 metre per second square, ठीक है। इसका मतलब यह है कि अगर आप अर्थ पर किसी ऑब्जेक्ट को फेंकते हैं, let's say 0 metre per second से आपने ड्रॉप करा, तो आप ये देखेंगे एक सेकंड में इसकी वेलोसिटी 9.8 मीटर 9.81 मीटर पर सेकंड से चेंज होगी, 9.81 मीटर पर सेकंड से हर सेकंड चेंज होगी, इसलिए यूनिट बनती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। अब अगले सेकंड, एक सेकंड में इतनी, अगले सेकंड में इसमें और ऐड कर दो 9.81, तो ये आपके पास करीब 19.6 कुछ हो जाएगा। फिर ऐड कर दो 9.81, तो इस तरह से बढ़ते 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 आप ये देखेंगे कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू का मतलब है कि इस वैल्यू, ये जो 9.81 मीटर पर सेकंड हर सेकंड इसकी वेलोसिटी चेंज होती है, बढ़ती है, ठीक है। नाउ अभी देखिए जरा यहां पर समझो, तो अब हम बात करेंगे क्या सर ये जो, जो स्मॉल जी की वैल्यू है ये हर जगह पे फिक्स है? हाँ, हर जगह फिक्स है क्या अर्थ पे? आंसर है नहीं। जैसे जैसे आप हाइट पे जाते हैं, लेट से आपसे मैं कहूं कि सर कितनी हाइट, 100-200 फीट, नहीं, आप 10 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 12 किलोमीटर, 15 किलोमीटर, मतलब आपको ज्यादा जो हाइट पे जाते हैं तो आप ये देखते हैं कि हाइट के साथ, हाइट के साथ जो वैल्यू है स्मॉल जी की एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की, ये क्या होता है, ये कम होती है। ये क्या होती है, ये कम होती है। डेप्थ, अगर आप डेप्थ पे जाएंगे, अगर आप डेप्थ बढ़ाएंगे, मतलब आप जो है खोदते हुए नीचे करते हुए जाएंगे, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू यहां भी कम होगी। तो मतलब मैं यहां पे ऐसे लिख, लिख देता हूं कि डेप्थ को अगर आप, सॉरी, अगर आप डेप्थ को बढ़ाएंगे, डेप्थ इंक्रीज करेंगे तो स्मॉल जी की वैल्यू कम होगी। लैटिट्यूड की बात करें सर, लैटिट्यूड क्या होता है, तो अभी मैं आपको समझा देता हूं, लेकिन आप यहां पे याद रखो कि पोल्स पर जो जी की वैल्यू है ये कैसी है, ये मैक्सिमम है, और इक्वेटर पे ये जो जी की वैल्यू है ये कैसी है, ये मिनिमम है। मिनिमम है कहां पे, इक्वेटर पे स्मॉल जी की वैल्यू। पोल क्या होता है सर, लैटिट्यूड क्या होता है, लैटिट्यूड की हम बात अलग से बिल्कुल करने वाले हैं। देखो अर्थ पे दो पोल हैं, टॉप मोस्ट पॉइंट और बॉटम मोस्ट पॉइंट, तो नॉर्थ और ये साउथ, ये पोल्स हैं। अर्थ को दो पार्ट में काटने वाला एक इमेजिनरी सर्कल, इसको हम बोलते हैं इक्वेटर। क्या बोलते हैं, इक्वेटर। बोला सर मैं जानता हूं भाई, मेरा फर्ज है बताना आपको, है कि नहीं, इक्वेटर। और अगर इक्वेटर पे मैं एक सरफेस बना दूं, एक प्लेन बना दूं, तो इसी को मैं बोलता हूं इक्वेटर प्लेन, है कि नहीं। तो बात समझ में आ रही है। तो इक्वेटर पे अगर आप स्मॉल जी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो ये जीरो आएगी, ऑब्वियस सी बात है, जीरो आइडियली थ्योरेटिकली जीरो होती है, प्रैक्टिकली जीरो नहीं होती। क्लियर। नाउ अभी हम इनके लिए डेरिवेशन करने वाले हैं। डेरिवेशन आपके एग्जाम में, आपके स्कूल में जरूर से आएगा, न्यूमेरिकल इस पर फॉर्मूला बेस्ड जरूर आएंगे। देखिए जरा, तो अभी सबसे पहले हमें जानना है कि जो स्मॉल जी की वैल्यू है ये हाइट के साथ या डेप्थ के साथ किस तरह से चेंज होती है। तो देखो सबसे पहले बिल्कुल आराम आराम से एकदम हिसाब हिसाब से जो है क्वेश्चंस करेंगे, आपको बस छोटी छोटी बातों को समझना है। कौन सी पेन हमने यूज नहीं करी है इसमें, तो हमने इसमें यूज नहीं करी है पिंक कलर की पेन। नाउ तो समझो, क्वेश्चन है, डेरिवेशन है, variation in the small g with height, height के साथ किस तरह से स्मॉल जी की वैल्यू चेंज होती है। देखो बड़ी सिंपल सी बात, ये मेरे पास एक अर्थ है, समझ पा रहे हो, अर्थ की रेडियस क्या है, अर्थ की रेडियस है स्मॉल कैपिटल आर, ठीक है, अर्थ की रेडियस क्या है, कैपिटल आर। अर्थ का मास कितना है, अर्थ का मास है कैपिटल एम। अब मान के चलो कि आप जो है ये कुछ सर्टेन हाइट, मतलब अर्थ की सरफेस से, अर्थ की सरफेस से कुछ सर्टेन हाइट कहां पे हो, एच ऊपर, और यहां पे आपका कुछ मास स्मॉल एम रखा हुआ है। एम आप खुद का मास भी मान सकते हो, आप खुद से कूद जाओ वहां से तो आपको उतनी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आप पे लगेगी। समझ में आ रही है बात? नाउ अभी सुनो, ये क्या है, अर्थ की सरफेस, अर्थ की सरफेस से आप एच हाइट ऊपर हो और ये हाइट थोड़ी कंसीडरेबल है, नोटिसेबल है, काफी ज्यादा है, और इसको मैंने नाम दिया स्मॉल एम। और अर्थ का मास है कैपिटल एम। अभी समझो, जब आप अर्थ की सरफेस पे खड़े होते हो तो आप पर जो अर्थ की सरफेस पे या अर्थ से थोड़ा दो चार छह दस मंजिल ऊपर, तो आप की जो डिस्टेंस है वो कितनी, कैपिटल आर ही हम मानते हैं। लेकिन जब आप अर्थ की सरफेस से बहुत ऊपर होते हो तो जो डिस्टेंस है वो कितनी, बिल्कुल अर्थ के सेंटर से आपकी बॉडी तक आर प्लस एच डिस्टेंस हम कंसीडर करते हैं। ये बात समझ में आई? तो देखो, we know that acceleration due to gravity on the surface of earth, earth की सरफेस पे कितना होगा, small g is equal to GM upon R square. ये अभी जस्ट मैंने डिराइव करा हुआ है इसको। अब देखो जरा, अगर आप अर्थ की सरफेस से ऊपर जाओ तो ये वैल्यू वेरी करेगी, अभी हमें नहीं पता कम होगी कि ज्यादा, अभी हम इसको डिराइव करने वाले हैं। तो ये वैल्यू कितनी, अर्थ की सरफेस पे जी और अर्थ की सरफेस से ऊपर गए तो जी डैश। अभी जब आप ऊपर जाओगे तो ऑब्वियस सी बात है डिस्टेंस are तो नहीं रहेगी, डिस्टेंस हो जाएगी आर प्लस एच। तो आपने डिस्टेंस का स्क्वायर मतलब आर का स्क्वायर करने के बजाय आर प्लस एच का स्क्वायर करा। फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन, मुझे जी डैश की वैल्यू मतलब नई एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू निकालनी है, सो that मैं कंक्लूड कर पाऊं कि वैल्यू सच में कम हो रही है या ज्यादा। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड करेंगे। तो मैंने जी डैश को जी से डिवाइड कर दिया, तो जी डैश की वैल्यू आपने देखा ये है और जी की वैल्यू आपने देखा ये है। जब हम डिवाइड करेंगे तो आप पाएंगे कि ये वैल्यू फ्लिप मार के ऊपर चली जाएगी। तो आप ये देखो GM upon R plus H का होल स्क्वायर और यहां पे GM upon R plus H का होल स्क्वायर इंटू ये क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर, आर स्क्वायर. अब देखो ना ये पलट के ऊपर चला गया तो R square upon GM, GM से ये जीएम कैंसिल हो गया। बात समझ में आ रही है, जीएम से जीएम कैंसिल हो गया। अभी क्या होता है ना, जी डैश अपॉन जी क्या बचेगा, ऊपर आर स्क्वायर और नीचे आर प्लस एच का होल स्क्वायर। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें इस आर स्क्वायर को कॉमन लेना है। तो ऊपर से तो आर स्क्वायर कॉमन दिखाई पड़ रहा है, हाँ, अब नीचे से मुझे आर स्क्वायर कॉमन चाहिए। देखो अगर आप छोटी बात समझते हैं ना तो आप मुझे एक बात बताओ, आप मुझे बहुत छोटी सी बात बताना कि जब मुझे कॉमन लेना होता है तो मैं क्या करता हूं, मैं डिवाइड कर लेता हूं। जैसे मान के चलो मेरे पास ये लिखा हुआ है x square plus two x is equal to zero. अब मुझे क्या करना है कि यहां से टू कॉमन लेना है, या चलो मैं आपके लिए चीजें आसान बनाता हूं, यहां पे लिखा है फोर एक्स स्क्वायर। अब मान के चलो मुझे टू कॉमन लेना है तो मैं करूंगा कि टू यहां से कॉमन लूंगा, इसमें टू का डिवाइड तो बचेगा टू एक्स स्क्वायर प्लस इसमें टू का डिवाइड तो बचेगा x is equal to zero. तो ये बच गया two x square plus x is equal to zero. ऐसे ही कॉमन लेते हैं। तो जब मुझे डिवाइड करना होता है तो मतलब जब मुझे कॉमन लेना होता है तो मैं डिवाइड करता हूं, है कि नहीं। जैसे मान के चलो यहां पे लिखा होता five x plus ten y is equal to zero, five common लेना है तो मैं करता फाइव कॉमन लेना है, इसका मतलब फाइव एक्स में फाइव का डिवाइड प्लस टेन वाई में भी फाइव का डिवाइड is equal to zero. तभी तो जाकर के ये आता कि भाई ये तभी तो जाकर के बचता, फाइव कॉमन ले लिया और ये बच गया मेरे पास x plus two y is equal to zero, है कि नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब मुझे कॉमन लेना होता है तो मैं अंदर जो है जिसको कॉमन लिया उसका डिवाइड करता हूं, है कि नहीं। नाउ अभी देखो जरा, तो इस तरह से मैंने यहां से r को कॉमन लिया, मतलब आर स्क्वायर को कॉमन लिया। तो अभी क्या है कि देखो बड़ी सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है कि इसके ऊपर क्या लगा है, इसके ऊपर होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर है कि नहीं। तो इसका मतलब जब मैं देखो, जब मैं ऐसा करता हूं कि भाई ये होल स्क्वायर लगा है, तो मैंने यहां पे लिखा टू, टू लिखा। अब देखो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि फोर बाहर निकाल दिया और वन का स्क्वायर छोड़ दिया। भाई ऑब्वियस सी बात है ना, लिख सकता हूं ना, देखो समझ रहे हो ना बात को। तो इसी तरीके से मैंने क्या किया कि यहां r plus H का होल स्क्वायर है, तो यहां से आर स्क्वायर को कॉमन लिया, तो आर स्क्वायर कॉमन, यहां पे क्या बचा वन, वन क्यों, क्योंकि पहले से होल स्क्वायर है। नाउ अब देखो क्या होगा कि अगर मैं इसमें से h में से भी आर स्क्वायर को कॉमन लेता हूं तो मैं इसमें r का डिवाइड कर दूंगा। क्यों, क्योंकि भाई इस पे तो ऑलरेडी स्क्वायर लगा है होल स्क्वायर, तो यहां पे तो मुझे आर स्क्वायर लिखने की जरूरत नहीं है, यहां पे तो मैं आर लिख के काम चला सकता हूं, है क्या नहीं। तो बस सिंपल सी बात है कि इसमें से मुझे क्या करना है, इसमें से आर स्क्वायर को कॉमन निकालना है एक बार फिर, तो ऊपर से तो निकल ही रहा है, नीचे से आर स्क्वायर को कॉमन निकालना है। तो मैंने क्या किया, ये अंदर लिखा था आर और यहां लिखा है एच, तो मैंने यहां पे आर का डिवाइड करा होगा, तो भाई ये तो कॉमन निकल गया आर स्क्वायर, बाहर मुझे आर स्क्वायर लिखना पड़ेगा क्योंकि अंदर तो स्क्वायर लगा है ब्रैकेट में, बाहर तो नहीं लगा ना, तो बाहर मुझे लिखना पड़ेगा, ठीक है। नाउ आर से आर कटा होगा, यहां पे भी आर का डिवाइड लगाया होगा। बोला सर आर स्क्वायर का डिवाइड क्यों नहीं लगाया, है क्या नहीं, क्योंकि आर स्क्वायर कॉमन लिया है ना। देखो भाई आर स्क्वायर का डिवाइड इसलिए नहीं किया क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी स्क्वायर लगा हुआ है, अगर मैं स्क्वायर कर दूंगा तो फिर एक और बार स्क्वायर करना पड़ेगा जो कि गलत हो जाएगा। अब तो मेरे हिसाब समझ में आ रहा होगा। नाउ अभी देखो तो यहां से ये कैंसिल हो गया, तो one upon one plus h upon r का होल स्क्वायर है। अब जब ये पावर टू ऊपर जाएगी तो माइनस में हो जाएगी, one plus h upon r का की होल पावर माइनस टू। याद रखिए जब आपको इस, इस तरह की माइनस टू पावर को या माइनस पावर को ओपन करना होता है तो आप बाइनोमियल थ्योरम का इस्तेमाल करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने बाइनोमियल थ्योरम पढ़ी होगी। तो बाइनोमियल थ्योरम की हेल्प से जो है इसको सिर्फ दो टर्म तक ही रखते हुए, मतलब इसके बाद सिर्फ दो टर्म तक ही रखते हुए हम इसको, जैसे आपने पढ़ी होगी ना, वन प्लस जो भी पावर है वो आगे आ जाएगी, उसके बाद हम इस तरह से इसको लिख के छोड़ देंगे, ठीक है। चलो मैं आपको उसका और कभी बताते हैं, ठीक। लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि आपने बाइनोमियल थ्योरम यहां तक पढ़ी होगी थोड़ी बहुत भी। तो ये जो पावर है, कभी माइनस पावर को ओपन करना है फिजिक्स में तो आप याद रखो कि आपको सिर्फ इतने से काम करना है। याद रखो कि जो भी माइनस पावर होगी वो आगे आ जाएगी बस, ठीक है। तो one plus h upon r है तो माइनस टू आगे आ गया तो कितना हो गया, one minus two h upon r, clear. तो जी डैश अपॉन जी की value one minus two h upon r. अगर सर यहाँ पे माइनस का होता तो तो माइनस ये आगे आता तो one plus two h upon r हो जाता, ठीक है। नाउ अभी देखिए, तो इस g को हमने कहां भेज दिया, इस साइड, तो g dash is equal to क्या आ गया, g one minus two h upon r। अब देखना जरा, g dash is equal to क्या आ गया, g one minus two h upon r। अब हमने क्या किया, इंटू कर दिया, तो g minus two g h upon r हो गया। अब हमारा सवाल तो ये था ना कि सर अगर हाइट बढ़ेगी तो जो एपेरेंट, ये जो हाइट बढ़ेगी, हाइट बढ़ेगी तो जो नई जी डैश या कहीं के नई एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू क्या होगी। तो सिंपल सी बात है, अब फॉर्मूला बन रहा है कि अब जरा खुद से सोचो, तो अगर आप h की वैल्यू बढ़ाओगे तो ऊपर वाला टर्म न्यूमरेटर क्या हो जाएगा। देखो सिंपल सी बात, अगर आप h की वैल्यू बढ़ाओगे तो ये जो ये वाली वैल्यू ज्यादा माइनस की बन जाएगी। जैसे कि मुझे g में से कुछ माइनस करना है, g में से कुछ माइनस करना है। अब अगर आप h की वैल्यू, पहले ये वैल्यू थी 8, अगर आपने h की वैल्यू बढ़ा दी तो ये वैल्यू 8 की जगह हो सकता है 9 हो जाए, ये वैल्यू h की वैल्यू आपने और बढ़ाई तो ये वैल्यू 10 हो जाए, h की वैल्यू और बढ़ाई तो 12 हो जाए। तो इसका मतलब है g dash की वैल्यू कम ही आएगी ना। बात समझ में आ रही है? तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप इस h की वैल्यू को बढ़ाते हैं तो यहां पर आप क्या पाएंगे कि g dash की वैल्यू क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो आप यहां से लिख सकते हैं, आप यहां से लिख सकते हैं भाई g की वैल्यू क्या होगी, g की वैल्यू डिक्रीज होगी। समझ में आ गया? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी विद एल्टीट्यूड या विद हाइट। I hope आपको क्लियर हो रहा होगा। अब मैं यहां पर आपको एक नई चीज बताऊंगा जो कि हम बनाते हैं इसका ग्राफ, ठीक है। तो ग्राफ के लिए पहले मैं डेप्थ वाला भी समझूंगा, उसके बाद इसको ग्राफ को बनाऊंगा। दोनों ग्राफ बहुत जरूरी है, ठीक, याद रखिए। बट डेप्थ के लिए बस आपको एक ही बात याद रखनी है। देखो भाई, मैंने आपको बताया था कि जब, जब कोई भी ऑब्जेक्ट मास सॉलिड बॉडी के अंदर होता है तो पूरी बॉडी उस पर फोर्स नहीं लगाती है, सिर्फ वो मास जितनी रेडियस के बाहर होता है बस उतनी ही रेडियस पे फोर्स लगाती है, ठीक है। नाउ अब आपको इसको ध्यान से समझना है। चलिए एक और बात ध्यान से रखो, चाहे बॉडी पूरी हो या आधी, लेकिन अगर मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो डेंसिटी क्या होती है, डेंसिटी सेम होती है, फोर बाय थ्री। चलिए डेंसिटी कैसी होती है, सेम होती है। नाउ तो अभी देखो मास का फॉर्मूला आप जानते हो क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। तो वॉल्यूम क्या है, four by three pi into radius का क्यूब। देखो वॉल्यूम का फॉर्मूला स्फीयर के लिए four by three pi r cube होता है कि नहीं होता। यहां पे मैं आर नहीं बोल रहा हूं तो कंफ्यूजन में आओगे, यहां पे मैं बोल रहा हूं रेडियस का क्यूब। क्या बोल रहा हूं, रेडियस का क्यूब, ठीक है, इंटू डेंसिटी। नाउ तो मास का फॉर्मूला कभी भी क्या, volume into density, volume four by three pi into radius का क्यूब इंटू डेंसिटी। बस इतनी सी बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। अभी हम बात करेंगे variation of acceleration due to gravity with depth. भाई डेप्थ पे जाएंगे तो फिर क्या होगा, भाई बहुत सिंपल सी बात है। जैसे मान के चलो कि यहां पर ये अर्थ है, अर्थ का मास क्या है, कैपिटल एम। अभी क्या हो गया कि आप जो है एक इंसान यहां पहुंच गया। अभी क्या हुआ कि हमने देखा कि अगर जब आप यहां पहुंच जाओगे तो अब क्या होगा, अर्थ की सिर्फ इतनी रेडियस आपको कंसीडर करना। देखो अर्थ की टोटल रेडियस क्या है? अर्थ की टोटल रेडियस है कैपिटल आर, है कि नहीं? कैपिटल आर, मैं इसको यहां लिख देता हूं, अर्थ की रेडियस है आर, ठीक, समझो इसको, अर्थ की रेडियस हो गई आर। अब क्या हो गया कि आप कितना नीचे आ गए, कितनी डेप्थ में आ गए, तो आपने कहा सर मैं आ गया एच डेप्थ में, कितनी? एच डेप्थ में। मैं थोड़ा सा जो है एच ही मैंने इसको ले लिया है, अदरवाइज आप कई जगह डेंसिटी को भी डी लिख देते हैं और जो है डेप्थ को भी डी, तो वो जो कंफ्यूजिंग हो जाती है, इसलिए मैं क्या ले रहा हूं कि आप एच डेप्थ नीचे आए, कहां आए आप, यहां पर एच डेप्थ नीचे आए। कंफ्यूज मत होना, कोई बात नहीं है, सिर्फ आप एच डेप्थ नीचे आए। तो बताओ जरा, आप यहां पे खड़े हो इस जगह पे, इस सरकमफेरेंस पे, ठीक है, तो बताओ आपसे और अर्थ के सेंटर के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी? आर माइनस एच। बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है। तो जब आप अर्थ की सरफेस पे होते हैं तो acceleration due to gravity G M upon R square, और जब आप एच डेप्थ नीचे आते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पे जरा जरा बताओ क्या हो जाएगा, यहां पे कुछ इस तरीके का हो जाएगा, G dash equal to G M upon R square की जगह आर माइनस एच का होल स्क्वायर, क्योंकि अब डिस्टेंस आपके और सेंटर के बीच में कितनी है, आर माइनस एच। बस अब कुछ नहीं करना। अब देखो, अब यहां पे क्या है कि सुनो सुनो एक और जरूरी बात यहां पे, तो भाई ये बहुत जरूरी बात है कि जब हम अर्थ की सरफेस पे होते हैं तो पूरी अर्थ का मास हम पे फोर्स लगा रहा होता है, लेकिन जब हम कहां होते हैं, अर्थ की सरफेस के अंदर, तो भाई पूरा मास नहीं लगा रहा होता है, सिर्फ एम डैश मास फोर्स लगा रहा होता है। कितना? सिर्फ एम डैश मास। तो यहां पे क्या लिखूंगा, एम डैश, और क्योंकि समझ गए ना, क्योंकि पूरी अर्थ का मास एम है, लेकिन यहां तक तो मास कितना होगा, यहां तक ये वाली का ये होगा एम डैश। तो अब मुझे इस एम डैश की वैल्यू निकालनी है। भाई सिंपल सी बात, एम डैश का फॉर्मूला क्या होगा, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, और वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, four by three pi radius का क्यूब, और अब यहां तक की रेडियस कितनी है, आर माइनस एच, तो आर माइनस एच का क्यूब इंटू डेंसिटी मतलब रो। समझ में आ गया? तो एम डैश की वैल्यू क्या है, four by three pi R minus H का होल क्यूब इंटू रो। इसी तरीके से अगर मुझे यहां पे बनाना होगा तो कैसे बनाऊंगा, देखो जरा, कैपिटल जी मास का फॉर्मूला फोर बाय थ्री पाई, जब इस कैपिटल एम की बात कर रहा हूं तो अर्थ की पूरी रेडियस ही लगेगी ना, तो four by three pi R cube into density की जगह रो, ठीक है, जी एम की वैल्यू हो गई अपॉन आर स्क्वायर. इस तरीके से हम इसको करेंगे। क्लियर है? चलिए भाई बहुत सही। तो इस तरह से मैंने एम डैश की वैल्यू निकाल ली। अब जी डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर बाय थ्री, देखो जी डैश की वैल्यू हो जाएगी ना, G dash G M dash upon R minus H का होल स्क्वायर। तो आप देखो जी जी डैश की जगह क्या हो जाएगा, जी डैश की value four by three pi, ये वाली value upon R minus H का होल स्क्वायर। तो कहने का मतलब मैंने सिर्फ वैल्यूज प्लेस कर दी हैं। अब फिर से इक्वेशन डिवाइड करेंगे, डिवाइड यहां पे कोई सी भी इक्वेशन आप इसको बना दो तो जी डैश अपॉन जी आपने कर दिया, ठीक है। अब जी डैश अपॉन जी, तो जी डैश की वैल्यू क्या है, ये देखो ये वैल्यू मैंने रख दी, जी डैश की वैल्यू, ये जी डैश की वैल्यू है, ठीक, अपॉन जी की वैल्यू क्या है, ये रही, ठीक, R cube upon R square वाली। तो देखो पलट जाएगी, पलट जाएगी ना, आर स्क्वायर ऊपर पहुंच जाएगा, तो यहां पे ये पहुंच गया आर स्क्वायर ऊपर, ये वैल्यू आ गई नीचे। तो यहां से मैं बोल सकता हूं, तो यहां से वेट, तो यहां से मैं बोल सकता हूं कि भाई ये वैल्यू कुछ कैंसिल हो जाएंगी। क्या कैंसिल हो जाएंगी, तो देखिए जरा, ये ये जी वगैरह से ये तो सब कुछ कैंसिल, रो से ये कैंसिल, are minus H का होल स्क्वायर है और ये आर माइनस एच का होल क्यूब, ये कैंसिल, तो नीचे ऊपर बचेगा सिर्फ आर माइनस एच बचेगा और नीचे बचेगा यहां से सिर्फ एक आर, सिंगल आर। तो जी डैश अपॉन जी की वैल्यू क्या हो गई, ये हो गई। अब मैं यहां से आर को कॉमन ले सकता हूं कुछ इस तरह के, जी डैश अपॉन जी, ये तो आसान है, आर कॉमन आ गया तो यहां पे ये बचेगा, ये आर कॉमन लेना ही क्यों है, ये तो मैं सिंपल इसको one minus h upon r लिख सकता हूं ना, ठीक है, वन माइनस h upon r लिख सकता हूं। तो जी डैश अपॉन जी की वैल्यू क्या आ गई, one minus h upon r. G को मैंने साइड भेजा, ठीक, तो जी हो गया ये कुछ इससे g one minus h upon r. इसके बाद मैंने जी का अंदर इंटू कर दिया तो g minus g h upon r. अब एच क्या है यहाँ पे, एच है डेप्थ, तो आप डेप्थ अगर बढ़ाएंगे, डेप्थ अगर आप बढ़ाएंगे, एच को अगर आप बढ़ाएंगे तो आप क्या पाएंगे कि ये वाला टर्म और बड़ा हो जाएगा, एच को बढ़ाएंगे तो ये वाला टर्म बड़ा हो जाएगा, जिससे जी डैश की वैल्यू और घट जाएगी। तो आप यहां पे क्या, क्या समझे, thus it is clear on increasing the depth h, value of acceleration due to gravity decreases. चलिए भाई, तो यहां पर हम अगर ग्राफ बनाए, बहुत इंपॉर्टेंट अगर ग्राफ बनाते हैं तो कुछ ग्राफ इस तरीके का बनता है, ध्यान से देखें ना कि अर्थ के सेंटर पे अगर आप एग्जैक्ट सेंटर पे चले जाओगे तो एग्जैक्ट सेंटर पे आ, कितना ग्रेविटेशन फोर्स लगेगा। आंसर एग्जैक्ट सेंटर पे आप ये देखें कि हम जीरो ग्रेविटेशन फोर्स यहां पे कंसीडर करेंगे, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्ट सेंटर पे कोई मास उसके अंदर ही नहीं होगा। चलिए, तो अगर मैं यहां से देखता हूं सेंटर से अर्थ तक, सेंटर से अर्थ तक, आप अर्थ के सेंटर पे हो, सेंटर से अगर आप अर्थ तक देखते हो तो यहां पर जो ग्रेविटेशन फोर्स है ये बढ़ता रहता है। ये ग्रेविटेशन फोर्स कैसा होता है, ये ग्रेविटेशन फोर्स बढ़ता है, याद रखना, ठीक। और जैसे आप सेंटर से ऊपर पहुंचोगे तो ग्रेविटेशन फोर्स जो है जल्दी जल्दी घटता जाएगा, जल्दी। देखो सिंपल सी बात है, आप सेंटर से सेंटर पे हो, जीरो ग्रेविटेशन फोर्स, आप ऊपर पहुंच जाओगे अर्थ की सरफेस पे तो Gravitational force जो होता है ये आपका सरफेस में मैक्सिमम हो जाएगा, मतलब अर्थ की सरफेस में मैक्सिमम। फिर आप हाइट पे जाओगे ना, जितना आप अर्थ से दूर चलते चले जाओगे उतना अर्थ का जो ग्रेविटेशन, अर्थ का ग्रेविटेशन फोर्स ये कम होता चला जाएगा, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे बोले force is directly proportional to R, और यहाँ पे जो फोर्स है ये inversely proportional to the square होता है, क्योंकि हमने जो है इस चीज को करा हुआ है, ठीक है। ये आपको अभी ध्यान रख लेना ये वाले डेटा कि F is directly proportional to R, मतलब जब तक आप ऊपर नहीं चले जाते, ऊपर मतलब अर्थ की सरफेस पे सेंटर से दूर, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बढ़ता है। इस बात को ध्यान रखें आप, ठीक है भाई। और ये आप इसको मान लें कि भाई ये रेडियस ऑफ अर्थ है, ये डिस्टेंस कितनी है, this distance equal to radius of earth. और उसके बाद जब आप जाते हैं तो जल्दी जल्दी फोर्स की वैल्यू कम होती है, ठीक। इस तरीके से ग्राफ आप बनाते हैं। ये ग्राफ किसका है, ये ग्राफ है डिस्टेंस और ये हाइट का है। तो आप यहां पर ये ऐसे लिख दें, एच की जगह आप यहां पे लिखें, मतलब जो डिस्टेंस है, जो डिस्टेंस है वो कितनी है, रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर, ठीक। चलिए, और यहां पे सॉरी यहां पे आएगा अपने पास फोर्स, ग्रेविटेशन फोर्स, क्लियर है ना। ये इस तरीके से हमारा ग्राफ बन गया। अभी सवाल आता है एक और कि भाई variation in the variation in the small g with latitude. अब सर ये लैटिट्यूड क्या होता है, आपने कहा था मैं बता दूंगा, अब बताओ जरा। तो देखो लैटिट्यूड क्या होता है, ऐसे मान के चलो ये अर्थ है। अभी क्या होता है, अर्थ की, अर्थ पर हमने जैसे आपने ग्लोब में देखा होगा कुछ इमेजिनरी जो है सर्कल्स बना करके रखे हुए हैं, लेटी हुई, देखो लैटिट्यूडनल लाइन सुना है ना, तो मैं उसको बोलता हूं लेटी हुई लाइन, ठीक है। इस तरह की लाइन आपने बना के रखी हुई है, तो मैं इसको बोलता हूं लैटिट्यूडनल लाइन। अभी क्या होता है, लैटिट्यूड क्या होता है, तो देखो जरा, लैटिट्यूड अर्थ पर ऐसा पॉइंट, मतलब ऐसा एंगल है from the centre with respect to horizontal plane on equator, ठीक है। आसान भाषा में ऐसा मानो कि आप जानते हो कि सेंटर पे प्लेन है एक, जिसको हमने नाम दिया इक्वेटर प्लेन, ठीक। अभी देखिए जरा ध्यान से, तो किसी भी पॉइंट से अगर मैं इसके सेंटर को जोड़ता हूं, किसी भी पॉइंट से अगर मैं इसके अर्थ के सेंटर को जोड़ता हूं, तो जो एंगल बन रहा है विद रिस्पेक्ट टू इक्वेटर, इस एंगल को मैं नाम देता हूं डेल्टा, और इसी को मैं बोलता हूं लैटिट्यूड। क्या बोलता हूं? लैटिट्यूड। क्या बोलता हूं? लैटिट्यूड। समझे? तो यहां पर कहने का मतलब यह हुआ कि लैटिट्यूड क्या है, तो सर लैटिट्यूड एक आप एंगल मान सकते हो कि लैटिट्यूड एंगल है from a point joining the centre of earth, ठीक है। अब ये एंगल किसके साथ बनता है, तो ये एंगल बनता है इक्वेटर के साथ। किसके साथ? इक्वेटर के साथ। इक्वेटर क्या है? एक हॉरिजॉन्टल प्लेन है जिसको हम नाम दिया लैम्डा, और ठीक है, तो ये लैम्डा हो गया। तो इस तरह से हम ज्योमेट्री से इसको भी लैम्डा बोल सकते हैं, ठीक। तो लैटिट्यूड आपको समझ में आ गया होगा, ठीक ना हो। अभी लैटिट्यूड पे अब जैसे क्या होता है ना, जैसे आप यहां पे हो तो इसको हम बोलते हैं जो सेंटर से जो लैटिट्यूड पास हो रहा है इक्वेटर से, उसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री लैटिट्यूड। फिर ये जो लैटिट्यूड्स होते हैं ये अलग अलग जगह पे अलग अलग होते हैं।
ठीक है। तो अगर आप यहां से इक्वेटर से आगे बढ़ते गए, अब मान के चलो आप पहुंच गए कहां पे, आप पहुंच गए पोल पे, तो पोल पे कितना एंगल हो जाएगा, तो पोल से सेंटर को मैं जोड़ूंगा और उसका एंगल देखूंगा इस हॉरिजॉन्टल प्लेन के साथ, और अगर ये एंगल 90 डिग्री होगा तो पोल के लिए एंगल लैम्डा की वैल्यू कितनी, 90 डिग्री। तो पोल पर लैटिट्यूड कितने डिग्री, 90 डिग्री। इसकी डेफिनेशन मैं आगे लिख दूंगा, या नोट्स आप डाउनलोड करोगे टेलीग्राम चैनल से तो वहां पे आपको डेफिनेशन जरूर लिखी हुई मिल जाएगी, ठीक है। तो अभी देखिए जरा, तो लैटिट्यूड पे अगर आप चेंज करते हो, यहां से सेंटर से बढ़ते हो बढ़ते हो, तो किस तरह से जो है वैल्यू चेंज होती है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की, वो हमें समझना है। तो पहले मैं यहां पे लैटिट्यूड ड्रॉ कर लेता हूं। अच्छा एक चीज याद रखो, हमेशा अर्थ जो होती है किसी भी बॉडी को सेंटर की ओर खींचती है। कहां खींचती है, सेंटर की ओर। तो ये मास एक इंसान, एक जानवर, एक पक्षी, एक पशु यहां पर अगर है तो इस पर जो फोर्स होगा, अर्थ का Gravitational force होगा, वो कहां लग रहा होगा बताओ जरा, क्या यहां लग रहा होगा, क्या यहां इसका सेंटर है? बिल्कुल नहीं। तो फोर्स लग रहा होगा इसके सेंटर की ओर, तो अर्थ का सेंटर मैंने करीब यहां मान लिया, ठीक है। तो यहां पे क्या लग रहा होगा, फोर्स। तो मतलब इस इस पर, इस व्यक्ति पर, इस जानवर पर, इस पशु पक्षी पर जो फोर्स लग रहा है ये नीचे की साइड लग रहा है, इसको हमने नाम दिया mg, ठीक, क्योंकि अर्थ हमेशा नीचे की साइड जो है इसको खींचती है। अब देखना जरा, अभी आप मुझे एक बात बताओ कि मान के चलो मैं अर्थ के ऐसे वाले इस पॉइंट पे खड़ा हुआ हूं, ठीक, और अर्थ ऐसे घूम रही है, तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी कभी भी सर्कुलर मोशन हो रहा होगा तो हम पर कोई ना कोई सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा होगा। मानता हूं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है एक ऐसा फोर्स है, झूठा फोर्स है, शूडो फोर्स है, कि नहीं, मतलब सेंट्रीपेटल फोर्स होता ही है। तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स शूडो फोर्स है, लेकिन लगता तो है, फील तो होता है किसी भी कारण से, भले इनर्शिया से ही क्यों ना हो, है कि नहीं। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी इस पे लग रहा होगा। अब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहां लग रहा होगा, कैसे लग रहा होगा, इस पर अब हम डिस्कशन कर लेते हैं जरा, है कि नहीं। नाउ अभी देखो, तो मैंने कहा कि ये जो हमारे पास मास है इस पे ये फोर्स लगा mg नीचे की साइड, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किस साइड लगेगा, तो आप देखो सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीपिटल का जस्ट ऑपोजिट होता है। मान के चलो मेरे पास ये ग्लास है, ठीक है, एक मिनट जरा रुको, boost is the secret of my energy. सुनो अभी क्या है, मान के चलो ये मेरे पास छोटा सा पार्टिकल है, दिखाई पड़ रहा है, दिखाई पड़ रहा है, ये मेरे पास छोटा सा पार्टिकल है। अब मान के चलो इस पे जो है ना अर्थ ये कहीं भी रखा हुआ है इस तरह से। अब इसको ना भले ही सेंटर के साइड खींचा जा रहा होगा, ये इसको आप इसको अर्थ को ग्लास ग्लास को अर्थ मान लो। अब मान के चलो ये जो है ऐसे मैं इसको घुमाता हूं, ये ऐसे, सुनो जरा, तो अगर मैंने इसको ऐसे घुमाया तो आपने देखा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहां लगा, भले ही भले ही भले ही आपने देखा कि इसको नीचे की साइड खींचा जा रहा हो, ये इस पर सेंटर की साइड खींचा जा रहा हो, लेकिन ये गया कहां, दूर मुझसे। आप भी देखेंगे ना, मैं ऐसे चल के जा रहा हूं और इसको मैंने उठाया तो ये मुझे कहां मिला, ये मुझे वहां टेंजेंशियल डायरेक्शन, मतलब कहने का मतलब ये हुआ ये नीचे को नहीं गया, ये कहां गया, इसको जब मैंने घुमाया तो उसी इसी सर्कल के प्लेन में, समझे। जब इस पे घूम रहे हैं तो इस पे जो फोर्स लगेगा, ये फोर्स लगेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा यहां से इस सर्कल के अराउंड। जैसे अगर मैं ऐसे घुमा रहा हूं तो ऐसे घुमा रहा हूं, सेंट्री कभी भी टूट जाए सेंट्रीपिटल फोर्स मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यहीं तो लगेगा। ऐसे घूम रहा घूम रहा है तो कोई भी चीज जब बाहर फेंकेगी तो इसी प्लेन में तो फेंकेगी। बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे कहां लगा, इस साइड, इस साइड। ये सेंट्रीफ्यूगल फ्यूगल फोर्स होता है एफ, ठीक। अब सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, M V square upon R. अब एम वी को मैं लिखता हूं एंगुलर मोशन में आर ओमेगा, ये सेंट्रीपिटल होता है, होता है कि नहीं होता? तो यहां से एम ओमेगा स्क्वायर आर या M R omega square, cancel वैंसल करने के बाद आ जाएगा। तो ये हो गया आपके पास सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक। इसको मैंने मान लिया स्मॉल are, ये है इस पर्टिकुलर लैटिट्यूड का की रेडियस, और अर्थ की रेडियस का है कैपिटल आर, चाहे कहीं से देखूं, चाहे इतनी वैल्यू देखूं कैपिटल आर मिलेगी ना। तो ये मुझे मेरे पास सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फॉर्मूला हो गया M R omega square, M R omega square, M R omega square, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, एम आर ओमेगा स्क्वायर, बहुत सही। ये मैंने इसको यहां पे लिख दिया, ठीक। नाउ अभी समझिए, अभी क्या होता है कि मैं इसके दो कंपोनेंट करूंगा, इसी के दो कंपोनेंट, एक कंपोनेंट कहां जाएगा मेरे पास यहां, और एक कंपोनेंट जाएगा यहां, ठीक। अब देखना जरा, मैं यहां पे एंगल और दिखा दूं, ये देखो, ये वाला एंगल लैटिट्यूड के साथ अगर बन रहा है लैम्डा, ये वाला एंगल कितना बन रहा है, अगर बन रहा है लैम्डा तो इसको मैं दिखाया लैम्डा, अगर ये लैम्डा तो अल्टरनेट एंगल ये वाला भी लैम्डा बनेगा। तो इस हिसाब से अगर मैं देखूंगा इसको तो भाई ये कितने डिग्री, देखो जरा, तो ये मेरा बन जाएगा कुछ बेस, ये बन गया बेस और ये बन गया मेरे पास हाइपोटेन्यूज। तो यहां से आप समझो कि कैपिटल आर की, या मैं समझू कि cos lambda is equal to क्या हो जाएगा, cos lambda is equal to हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो cos lambda is equal to base की वैल्यू क्या है, बेस की वैल्यू है, देखो जरा बेस की वैल्यू क्या है स्मॉल आर, हाइपोटेन्यूज की वैल्यू क्या है कैपिटल आर, तो स्मॉल are की वैल्यू क्या हो गई कैपिटल आर कॉस लैम्डा, ठीक है। थोड़ा सा एक बार रिवाइंड करके देख लेना, सबको समझ में आएगा, मैं बहुत दम लगा के और आसान भाषा में आपको समझाया, ठीक है। तो अभी हमें समझना है कि देखो अभी क्या होगा ना कि इस पे एपरेंट, एपरेंट वेट लगेगा, क्या लगेगा एपरेंट वेट, एपरेंट। देखो एक्चुअल में एमजी लगता है, लेकिन हमने क्या बोला कि लैटिट्यूड बदलने से स्मॉल जी की वैल्यू में कुछ चेंज आता है। तो अगर mg wait है तो कुछ, अगर स्मॉल जी की वैल्यू बदलेगी तो वेट एक्चुअल में कुछ बदलता हुआ नजर आएगा। तो एपरेंट वेट, कितना हो जाएगा भाई? एक्चुअल वेट mg है, अब mg के mg है, अब mg के जस्ट ऑपोजिट कौन है? जस्ट ऑपोजिट है यहां पर इस F का कॉस थीटा वाला कंपोनेंट। देखना जरा, इस, इस m r omega, देखो ये वाला लैम्डा बन रहा है तो फिर ये वाला भी लैम्डा प्रूव हो जाएगा। m r omega square का m r omega square cos lambda, m r omega square sine lambda, ठीक है। ये कंपोनेंट करेंगे, इसके दो पार्ट हो जाएंगे इसके, समझ में आया? एक इसके दो कंपोनेंट, एक ऐसा और एक ऐसा, दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर कंपोनेंट है क्या नहीं दोनों येलो वाले? तो देखो जरा, mg यहां है तो m r omega square इसके जस्ट ऑपोजिट है ऐसे, तो mg के जस्ट ऑपोजिट है ना, तो यहां पे मैं माइनस साइन लगाऊंगा। क्या लगाऊंगा? माइनस साइन, मतलब mg को थोड़ा सा ये m r omega square वाला कंपोनेंट कम करने की कोशिश कर रहा है, m r omega square वाला कंपोनेंट, और ये क्या है? mg dash, मतलब मुझे अब वेट कुछ इतना नजर आएगा। तो यहां से मैं क्या देखूंगा कि g dash, m तो कॉमन आ जाएगा, तो g dash is equal to g cancel हो जाएगा कॉमन ले, g minus r omega square, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं इसको ऊपर भेजता हूं, then I will find it g is equal to या g dash is equal to g minus small r की वैल्यू क्या हो जाएगी, कैपिटल आर कॉस लैम्डा और ये ओमेगा स्क्वायर। अब आप यहां पे देखो ये हो गई जी डैश की वैल्यू। तो अब आप यहां पर क्या पाएंगे कि अगर मैं यहां पर बोलता हूं कि एट इक्वेटर, तो इक्वेटर पे अगर आप देखोगे तो स्मॉल are, तो इक्वेटर पे लैम्डा कितना हो जाएगा, जीरो। तो यहां पे जी डैश की वैल्यू कितनी होगी, जी मतलब मैक्सिमम। और अगर आप यहां पे पोल्स पे देखो, कहां पे, पोल्स पे, एट पोल्स, पोल्स पे देखोगे तो लैम्डा इज इक्वल कितना, 90 डिग्री, 90 डिग्री। तो यहां पे आपको मिल जाएगा g dash is equal to g minus, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो, एक मिनट, जी कॉस लैम्डा मतलब वन, तो यहां पे आपका ये आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, सॉरी ये मुझे मिनिमम बोलना चाहिए, सॉरी सॉरी सॉरी। चलिए देखो जरा, तो जी माइनस ये यहां पे बचेगा आर और ये आर ओमेगा स्क्वायर, मतलब ये जी डैश की जो वैल्यू होगी ये मिनिमम आएगी, सॉरी ये कैसी वैल्यू आएगी, मिनिमम आएगी, ठीक है। मिनिमम क्यों, क्योंकि आप इसमें से इसकी वैल्यू तो कॉस जीरो की वैल्यू जीरो हो गई, मतलब आप यहां जीरो पुट करोगे तो कॉस जीरो की वैल्यू वन हो गई, तो जी में से आर ओमेगा स्क्वायर आपको माइनस करना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना। और जब आप, तो इसका मतलब बड़ी वैल्यू माइनस होगी, जी डैश की वैल्यू कम हो जाएगी माइनस के कारण। अब अगर आप लैम्डा की वैल्यू 90 डिग्री रखते हैं कहां पे, पोल्स पे, तो आप क्या पाएंगे कि g dash is equal to g बन जाएगा, क्या बन जाएगा, जी, समझे? तो इसका मतलब ये वैल्यू कैसी है, मैक्सिमम। तो पोल पे वैल्यू कैसी है, मैक्सिमम, क्योंकि ये वाली तो वैल्यू माइनस हो गई, तो मतलब आपको पोल्स पे जब रखोगे कॉस लैम्डा मतलब कॉस 90, कॉस 90 मतलब जीरो, तो आपको जी में से कुछ माइनस नहीं करना, तो मैक्सिमम वैल्यू आपको जी की मिलेगी। बताओ जरा कमेंट सेक्शन में जरा मुझे लिख के बताओ आपको समझ में आया कि नहीं आया, बताइए जरा, बहुत फास्ट कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ जरा। चलिए, तो अभी हमें पढ़ना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता है। देखो gravitational potential, gravitation potential energy बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाँ देखो एक्चुअल में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का मतलब होता है किसी, जैसे आप अगर अर्थ पर हैं तो एक्चुअल में क्या होता है कि अर्थ पर इस पॉइंट पे आप पे कुछ और फोर्स लगेगा, अर्थ की सरफेस पे तो आप पे कुछ और फोर्स लगेगा, यहां है तो कुछ और फोर्स लगेगा। तो एक्चुअल में क्या होता है, अर्थ की जो ग्रेविटेशनल फील्ड है उसकी अलग अलग जगह पे ताकत अलग अलग है और उसी ताकत को हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। अब इस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो उसके लिए हमारे पास मेथड होता है कि किसी भी मास को, यूनिट मास को, मतलब एक केजी के मास को अर्थ पर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर लाने में जितना वर्क करना पड़ेगा उसी वर्क अपॉन मास की कैलकुलेशन को हम बोलेंगे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। एक्चुअल पोटेंशियल का फिजिकल मीनिंग क्या है, अर्थ क्या है कि भाई ग्रेविटेशनल फील्ड की ताकत किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे कैलकुलेट कैसे करते हैं, वर्क अपॉन मास। इंफिनिटी से मास को पकड़ के लेके आने में जितना वर्क करना पड़ेगा हमें उसको हम बोलते हैं वर्क अपॉन मास को हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। बेसिकली सर मुझे वर्क क्यों करना पड़ेगा इस मास को पकड़ के लेके आने में? देखो इंफिनिटी हम ऐसे पॉइंट को बोलते हैं जहां पर किसी भी तरह का ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगता अर्थ का, ठीक है। तो मैंने इस इंफिनिटी बोला इस इस पॉइंट को, ठीक है। नाउ अभी आप ये समझो एक्चुअल में होता क्या है कि जब आप इंफिनिटी से लेकर के आओगे तो इस पॉइंट पे कुछ और फोर्स लगेगा, यहां पे कुछ और, यहां पे कुछ और, यहां पे कुछ और फोर्स। तो एक्चुअल में फोर्स जैसे जैसे आप अर्थ के पास आओगे फोर्स बढ़ेगा, फोर्स बढ़े ही बहुत कम ही क्यों ना बढ़े, लेकिन फोर्स बढ़ेगा। और जब फोर्स बढ़ेगा, भाई अर्थ तो अलग अलग ताकत से खींचती है ना, मतलब स्ट्रॉन्ग ताकत से, तो अब बॉडी ऊपर है, नीचे आती चले तो फोर्स बढ़ेगा। तो एक्चुअल में क्या होता है कि फोर्स बढ़ेगा तो इसकी वेलोसिटी बदलेगी, वेलोसिटी बदलेगी अट्रैक्शन फोर्स के कारण, तो हमें इसको कांस्टेंट वेलोसिटी से पकड़ के लेके आना है। और ऐसा करने में जो भी हमें वर्क करना पड़ेगा उस वर्क अपॉन मास की कैलकुलेशन को बोलूंगा मैं पोटेंशियल के भाई इतना है। अब देखो इसके लिए हम डेरिवेशन करेंगे। अब सुनना जरा, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के डेरिवेशन से ग्रेविटेशनल पोटेंशियल भी साथ में फिनिश हो जाता है। अब सर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, तो इसको समझो। देखो एक्चुअल में क्या होता है कि एनर्जी एक सिस्टम की प्रॉपर्टी होती है, है कि नहीं? दो मासेस के बीच में जो भी फोर्स लग रहा होगा तो वो दोनों मासेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करके रखे हैं, तो उनके बीच में कुछ एनर्जी होगी, उस एनर्जी को हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो इंफिनिटी, इंफिनिटी पे तो ग्रेविटेशनल फोर्स कैसा है, जीरो है। इंफिनिटी से किसी वेट, इंफिनिटी से किसी मास को पकड़ के लेकर के आने में हमने लेट से अर्थ की सरफेस पे रख दिया, तो इस मास और अर्थ के बीच में कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी, इसको हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। ठीक, एक्चुअल में एनर्जी, वर्क एनर्जी थ्योरम पढ़िए ना कि एनर्जी कितनी आएगी, बोला जितना हमने वर्क कर दिया। तो इंफिनिटी से मास को सेंटर मतलब सरफेस तक लाने में जितना भी हमने वर्क कर देंगे उतनी सरफेस पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हम बोलेंगे। अभी क्या होता है कि वर्क डन की शुरुआत कहां से होती है, देखो यहां पे तो कोई फोर्स लग नहीं रहा होता है तो हम मास को जो है कहीं भी आगे पीछे कर सकते हैं। लेकिन अभी क्या होता है कि जैसे जैसे हम आए, थोड़ा सा आगे बढ़े आगे बढ़े और हम पॉइंट पी पर आ गए। पॉइंट पी ऐसा पॉइंट है जहां पर पहली बार हम पर अर्थ का Gravitational force लगा, ठीक है, क्योंकि इसके बाहर अर्थ का जो Gravitational force था बहुत बहुत कम कम लग रहा होगा, तो हमने इसको नोटिस नहीं करा। तो अभी हमने क्या किया कि पी से अब हम इस साइड को आएंगे तो Gravitational force की वैल्यू बढ़ेगी, तो हम वर्क डन की कैलकुलेशन एक बार में नहीं कर सकते। वर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, अब फोर्स की वैल्यू तो लगातार बदल रही है, तो हम क्या करते हैं कि स्मॉल वर्क निकाल लेते हैं। स्मॉल वर्क का मतलब है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, लेकिन ये छोटी सी डिस्टेंस, पहले हमने कहा अगर एक बार में इकट्ठा नहीं निकाल सकते, फोर्स की वैल्यू लगातार बदल रही है, तो हम P से लेके इस Q तक, अगर टोटल डिस्टेंस सेंटर से पॉइंट P की डिस्टेंस अगर x है तो P से लेके Q तक इसको मूव अगर हम कराएंगे तो हमें थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा और डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करनी पड़ेगी dx। तो जो स्मॉल वर्क डन हो गया फ्रॉम P to Q वो कितना हो गया, वो हो गया F into D x। अब देखो फोर्स, जब आप P point पर थे तो कितना फोर्स लग रहा था, तो G M M upon distance का स्क्वायर, तो G M M upon distance का स्क्वायर में डिस्टेंस क्या है P point पर x का स्क्वायर इंटू dx की जगह मैंने dx रखा। अभी समझना, मुझे निकालना है total work done. Total work done निकालने के लिए मुझे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। मैं मास को इंफिनिटी से लेकर के आ रहा हूं और आर डिस्टेंस तक लेके आना, मतलब अर्थ की सरफेस पे, तो लिमिट लगा दी मैंने इंफिनिटी से लेकर के आर, और अब इस वैल्यू को होगा इंटीग्रेशन जी एम एम, ये आ जाएगा बाहर क्योंकि कांस्टेंट है, ये आ गया बाहर, और वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा माइनस वन अपॉन एक्स, क्या होगा माइनस, अब करके देख लेना इतना तो, नहीं तो मेरी इंटीग्रेशन वाली वीडियो देख लेना, है कि नहीं, वन अपॉन एक्स स्क्वायर। बता दूं, देखो एक्चुअल में क्या होता है कि x की पावर माइनस टू लिखा है, इसका इंटीग्रेशन करना है, तो x की पावर इंटीग्रेशन में क्या होता है कि जो भी पावर लगी होती है उसमें एक ऐड कर दोगे और वही जो है नीचे लिख दोगे, तो x की power minus one upon minus one upon minus one ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस वन अपॉन एक्स, क्या लिख सकते हैं माइनस वन अपॉन एक्स, ठीक है। तो अभी देखिए, अभी हम क्या करते हैं, अभी हमें यहां पे लगानी है लिमिट, तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया minus one upon x, limit लगाएंगे इंफिनिटी से लेके आर, तो देखो जरा जहां जहां एक्स है उसकी जगह पे अपर लिमिट माइनस जहां जहां एक्स है उसकी जगह एक बार लोअर लिमिट, तो देखो जरा ये तो माइनस फॉर्मूले का है, upper limit minus lower limit, और ये माइनस वन अपॉन एक्स था तो माइनस वन अपॉन इन्फिनिटी। तो इस तरह से हम इसको लिखेंगे तो ये आ जाएगा मेरे पास W is equal to minus G M upon R. तो इसका मतलब जो वर्क है वो कैसा आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। तो जो वर्क होता है वही होती है पोटेंशियल एनर्जी। तो W is equal to U, ये कितना आ गया minus G M M upon R, ये माइनस साइन का बता रहा है, माइनस साइन बता रहा है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। तो ये हो गई ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक, नेगेटिव साइन बता रहा है अट्रैक्शन फोर्स। अभी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कैसे निकालना है, तो आपने अभी यहां पे समझा gravitation potential formula work upon mass. तो जो भी वर्क आपने करा हुआ है उसमें जिस मास को आपने कैरी करके लेके आए उसका डिवाइड कर दो बस। तो ये वर्क का फॉर्मूला और ये इस मास का डिवाइड कर दो, ये स्मॉल एम से ये ये कैंसिल हो जाएगा, तो minus G M upon R, ये हो गया अर्थ का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। बहुत सही, आगे बढ़ेंगे थोड़ा। तो अभी हमें पढ़ना है लॉन्चिंग ऑफ रॉकेट या लॉन्चिंग ऑफ सैटेलाइट। तो देखो बेसिकली क्या होता है, मान के चलो ये हमारे पास अर्थ है, ठीक। अभी हम अर्थ के इस पॉइंट पे खड़े होंगे और मान के चलो कि आपको यहां से आपने एक पत्थर फेंक लिया, मान के चलिए आपने एक पत्थर फेंका, ये रॉक, ये मान के चलो कोई भी टावर है और आपने एक पत्थर फेंका, आ, तो ये पत्थर आपने फेंका तो पत्थर जमीन पे आकर ही कहीं गिरेगा, आपने ऐसे फेंका, ठीक है, और आपने ये कुछ उस तरीके से फेंका तो पत्थर यहां पे आकर कहीं गिरेगा। मतलब आप किसी टावर से, मतलब मान लो छत की बिल्डिंग से, कहां से, छत से, दस मंजिल ऊंची छत है और वहां से आपने पत्थर फेंका, आगे जाके गिरेगा, कहीं गिरेगा, किसी सर में टकरा सकता है कि नहीं। आपने और आगे फेंका, और ताकत से और आगे गिरेगा, और ताकत से और आगे गिरेगा। मतलब आप जो है आप देखोगे और आप और हाइट पे चलेगा, आपने और ताकत से फेंका और दूर जाके गिरेगा। तो पहले ए पे गिर रहा था, फिर बी पे गिर रहा था, फिर सी पे गिर रहा था, अब आप और हाइट पे और बहुत ज्यादा हाइट पे पहुंच गए, आप बहुत एक सर्टेन हाइट पे पहुंच गए और उसके बाद अगर आपने बहुत ज्यादा वेलोसिटी से फेंका तो कभी पत्थर बाहर लौट के नहीं आएगा। तो ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है कि आप ये टावर जो मैंने आपको बताया, ये हमने कहा मैंने टावर दस मंजिल फेंका, बीस मंजिल, एक्चुअल में क्या है कि इतनी हाइट तक रॉकेट को भेजा जाता है कि भाई ये इतनी हाइट तक पहुंच जाए और उसके बाद इस इतनी हाइट पर पहुंचने के बाद इसको इतनी वेलोसिटी, इतनी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी प्रोवाइड कराई जाती है इतनी हाइट पर पहुंचने के बाद कि भाई ये जो रॉक, ये जो सैटेलाइट, ये जो रॉकेट है, ये इस अर्थ से टकराए ना, स्ट्राइक ना करे, ठीक है। तो इस वेलोसिटी को हम बोलते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी, क्योंकि देखो अगर आपने कम वेलोसिटी दी तो ये तो यहीं पे टकरा जाएगी, लेकिन अगर आपने एक सर्टेन पॉइंट से ज्यादा वेलोसिटी दे दी, कम वेलोसिटी दोगे तो ए पे टकराएगी, ज्यादा वेलोसिटी बी पे, और ज्यादा सी पे, और ज्यादा दे दोगे तो ये बस लगातार फिर अपने ही फील्ड में इसमें घूमती रहेगी, ठीक है। इसको हम बोलते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी। और ये होता है किसी भी सैटेलाइट को रिलीज करने का या लॉन्च करने का तरीका कि आप इसको एक सर्टेन हाइट तक भेजते हैं और फिर वहां से इतनी वेलोसिटी, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी प्रोवाइड कराते हैं कि ये वापस अर्थ पे आके ना टकराए और ये लगातार ऐसे ही घूमती रहे। समझ में आई बात? तो इसके लिए कम से कम आपको एस्केप वेलोसिटी, जितनी वेलोसिटी स्टार्टिंग में देनी पड़ती है। अब सर ये एस्केप वेलोसिटी, तो ऑर्बिटल वेलोसिटी समझ गए, जिस वेलोसिटी से अपनी अर्थ की ऑर्बिट में घूमे, समझ में आ गया? ठीक है, एक बात। अब एस्केप वेलोसिटी क्या होता है? तो एस्केप वेलोसिटी का मतलब है कि इतनी वेलोसिटी किसी भी बॉडी को, रॉकेट को, सैटेलाइट को प्रोवाइड कराना कि ये अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल जाए, ठीक है, उस वेलोसिटी को हम बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। मतलब ये कम से कम वो वेलोसिटी है, मिनिमम वेलोसिटी, कम से कम इतनी वेलोसिटी दो कि कोई भी बॉडी अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल सके, उसको हम बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। ठीक है भाई, अब इसका डेरिवेशन करना है, बहुत इंपॉर्टेंट आता है, इसके बाद एक डेरिवेशन और है, बस देखो जरा। एस्केप वेलोसिटी बेसिकली क्या है, जब हम बॉडी को एस्केप कराते हैं तो अर्थ की सरफेस से, मतलब रेडियस ऑफ अर्थ से हम उसको इंफिनिटी पे भेजते हैं। तो बेसिकली अब हमें वर्क करना पड़ेगा उल्टा। पहले हमने करा था उल्टा, मतलब W से, मतलब इंफिनिटी से लेकर के आने में अर्थ की सरफेस तक। अब हम अर्थ की सरफेस R से भेजेंगे इंफिनिटी। तो जो भी काम आपने पहले करा हुआ था, अब बस इस बार लिमिट चेंज कर देंगे, बस कुछ नहीं करना। तो मान के चलो पॉइंट P पर अभी डिस्टेंस हमने मान के चलिए x, तो अभी हम अर्थ से दूर जा रहे हैं, तो हमने कहा पॉइंट P से x Q तक पहुंचने में आपने dx distance travel करी, तो आपने जो है जो फोर्स जो लगेगा इस पॉइंट P पे पहले वो कितना लगेगा, G M M upon X square. अभी आपने छोटा वर्क डन माना dW is equal to F D X. अब इसके बाद देखो, अब आपको आर से अर्थ की सरफेस से इंफिनिटी तक पहुंचना है, तो अभी क्या होगा, बेसिकली आपने वर्क करा, लिमिट लगाई आर से लेके इंफिनिटी, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आप पाएंगे फिर से जो है वही आएगा, बस लिमिट इस बार कुछ और रखी जाएगी, लिमिट रखी जाएगी इंफिनिटी आर से लेके इंफिनिटी। तो पहले अपर लिमिट एक्स के अपर लिमिट माइनस एक्स के फिर लोअर लिमिट। तो आप इस तरह से देखेंगे कि माइनस वन अपॉन एक्स, तो minus one upon R, lower limit R है, तो W is equal to क्या आ गया, जी एम अपॉन आर. मतलब इतना वर्क, इतना वर्क जब हम करेंगे किसी रॉकेट सैटेलाइट पर, तब जाकर के वो एस्केप कर पाएगा। ठीक है, ध्यान दो जरा। अभी क्या होता है कि जो हम वर्क करेंगे तो हमें वर्क किस फॉर्म में करना है, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। तो ऑब्वियस सी बात है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर. तो इसका मतलब है उस मास को, उस रॉकेट को इतनी वेलोसिटी तो देनी पड़ेगी, एस्केप वेलोसिटी इतनी, तभी तो इतना वर्क हो पाया कि सैटेलाइट वगैरह हमारी इंफिनिटी तक पहुंच पाएगी। तो half M V square is equal to हमने क्या लिख दिया, work. Half M V square is equal to work, और वर्क मैंने निकाल के रखा हुआ है G M M upon R. ये देखो, ये यहां पे निकाल के रखा हुआ है जी एम एम, ये एम एम लगा हुआ है, ठीक है, ये एम लगा हुआ है, एम लगा हुआ है, एम लगा हुआ है, ठीक है। नाउ अब देखिए जरा, तो VE square is equal to, ये टू को मैंने साइड भेज दिया, ये वाले एम से ये वाला एम कैंसिल हो गया, है कि नहीं। नाउ देखो जरा, अभी क्या होगा कि VE square is equal to two G M upon R. अब वी, ये वाला स्क्वायर हटेगा तो यहां पे स्क्वायर रूट लग जाएगा, तो VE is equal to root two G M upon R. अभी देखना, तो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला मेरे पास निकल के आ गया VE is equal to root two G M upon R, और ये वाले फॉर्मूले से, ये वाले फॉर्मूले से मैं जीएम को लिख सकता हूं G upon R square. हाँ, ये वाले फॉर्मूले से मैं जीएम को लिख सकता हूं जी आर स्क्वायर, तो ये मैंने लिख दिया जीएम की जगह पे। तो यहां से फॉर्मूला मेरे पास ये भी बन गया कि आर से ये वाला आर कैंसिल, तो यहां से फॉर्मूला मेरे पास बन जाएगा रूट टू जी आर. क्या बन गया? Root two ji are. तो ये दोनों फॉर्मूले आपको ध्यान रखने एस्केप वेलोसिटी के लिए होते हैं। अब आपने ऑर्बिटल वेलोसिटी तो समझ ही ली है। ऑर्बिटल वेलोसिटी जब कोई सैटेलाइट मान के चलो कि यहां पर ये ऑर्बिटल वेलोसिटी से घूम रहा है और ऑर्बिटल वेलोसिटी की वैल्यू है बी नॉट. क्या है? B naught. अब ध्यान से देखना, मान के चलो कोई सैटेलाइट भाई सर्टेन हाइट एच पे है और अर्थ की सर, जो सरफेस की डिस्टेंस कितने सेंटर से आर है, तो एक्चुअल में क्या है कि इस सैटेलाइट पे क्या होगा भाई, अभी ये अर्थ के ग्रेविटेशन, सैटेलाइट अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से पूरी तरह से बाहर नहीं निकलती, अगर निकल जाएगी तो घूमेगी कहां? बात समझ में आ रही है? ठीक है, मतलब ये बाहर होती है लेकिन पूरी तरह से बाहर नहीं होती, ठीक ना। अभी समझिए, तो एक्चुअल में हम इस पर्टिकुलर पॉइंट पे देखें तो अर्थ का मास क्या है? कैपिटल एम, और इस सैटेलाइट का मास क्या है? Small m। तो यहां पर क्या लग रहा होगा? यहां पे Gravitational force लग रहा है, F is equal to G M M upon distance का स्क्वायर, डिस्टेंस है आर प्लस एच, तो इसका होल स्क्वायर। अब ये Gravitational force इसको पकड़ के घुमा रहा है। भाई मैं किसी धागे से पत्थर घुमाता हूं या मैंने आपको पकड़ लिया, मैं ऐसे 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 करके घूम रहा हूं, तो इसका मतलब क्या है, मैंने आपको पकड़ खींच के रखा होगा ना, तभी तो आप पे सेंट्रिपेटल फोर्स लगेगा। बात समझ में आई? तो यहां पे समझिए, तो अभी एक्चुअल में क्या है कि यहां पे सेंट्रिपेटल फोर्स लग रहा होगा, तो यही सेंट्रिपेटल फोर्स क्या लगा रहा है, this centripetal force is providing या this gravitational force is providing centripetal force, और ग्रेविटेशनल सेंट्रिपेटल फोर्स का फॉर्मूला होता है M V square upon R, होता है कि नहीं होता? M V square upon R. और यहां पे वी क्या है, कौन सी वेलोसिटी? ऑर्बिटल वेलोसिटी, और Gravitational force कितना है? G M M upon R plus H का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहां पे आर की वैल्यू क्या है, डिस्टेंस क्या है, आर प्लस एच है कि नहीं? सेंट्रिपेटल फोर्स इतनी डिस्टेंस पे तो लग रहा है, हाँ समझिए। तो यहां पे ये फॉर्मूला बना M V square upon R, M V naught square upon R की जगह डिस्टेंस की जगह आर प्लस एच। तो यहां से we not की वैल्यू मैं निकाली तो ये आ गई मेरे पास G M upon R plus H. अभी देखो जी जी एम को मैं जी आर स्क्वायर लिख सकता हूं, तो ये मेरे पास बन गया ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला। ये फॉर्मूला एज it is रखूंगा लार्ज डिस्टेंस के लिए, किसके लिए? लार्ज डिस्टेंस के लिए। और अगर मैं आपसे कहूं कि r plus H, अगर r बहुत बहुत बड़ा है, अर्थ की रेडियस बहुत बहुत बड़ी है और h बहुत छोटा है, तो मैं उस केस में h को कर देता हूं नेग्लेक्ट। H क्या है? सैटेलाइट की हाइट। तो फॉर्मूला बन जाएगा G R square upon R, और ये फॉर्मूला बेसिकली लगता है पोलर सैटेलाइट के लिए या कम हाइट के लिए। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि भाई ये देखो, तो ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला ये हो गया और ये हो गया, ये और ये बड़ी हाइट के लिए लगा देते हैं और ये और ये छोटी हाइट के लिए हम लगा सकते हैं ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। बेसिकली हम देखें सैटेलाइट दो टाइप की होती है, एक होती है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट और एक होती है पोलर सैटेलाइट। देखो बेसिकली जियो स्टेशनरी सैटेलाइट छत्तीस हजार किलोमीटर, कितना? थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर की हाइट पर, छत्तीस हजार किलोमीटर की हाइट पर जो है घूमती है, ठीक है। और ये हॉरिजॉन्टल घूमती है, कैसे घूमती है? हॉरिजॉन्टल। इसका मोशन कैसा है? हॉरिजॉन्टल है।
ठीक है, इसको हम जियो स्टेशनरी को बोलते हैं। जियो मतलब अर्थ, अगर हम यहां से अर्थ अगर घूम रही है अगर ऐसे ऐसे, तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट भी ऐसे ऐसे घूमेगी। मतलब कहीं से भी सिग्नल भेजेंगे ना तो ये अर्थ के जैसे अर्थ ऐसे घूम रही है तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट भी ऐसे ही, मतलब हमेशा इसके बीच में जो एंगल बनेगा वो सीधे बनेगा। बात समझ में आ रही है? जैसे घड़ी, जैसे 24 घंटे का अगर एक दिन है तो एग्जैक्ट 24 घंटे का भी इसका भी रिवॉल्यूशन होगा। अर्थ का रोटेशन जितना घंटे का है उतना इसका रिवॉल्यूशन है। बात समझ में आई ना? ठीक है भाई। तो ये क्या 36,000 किलोमीटर की हाइट पे है और ये बड़े बड़े चीजों को, जैसे मान के चलो कि जैसे अगर आपको स्टडी करनी है मीटियोराइट्स की, है कि नहीं, या आपको जो है बड़ी बड़ी चीजों को स्टडी करनी है, जैसे कि मैं आपको कम्युनिकेशन हो गया, जैसे आपको फोन में बात करनी है तो जियो स्टेशन सैटेलाइट के थ्रू हो पाएगी, है कि नहीं। आपको टेलीविजन का कम्युनिकेशन करना है तो जियो स्टेशन सैटेलाइट के थ्रू हो पाएगी। ये अर्थ है और भाई यहीं पे ये जियो स्टेशन सैटेलाइट घूम रही है इसकी सीध में, इसकी सीध में, ठीक है। तो सिग्नल वगैरह जो है आसानी से ट्रांसमिट कर सकता हूं। और उसे बहुत सारे सैटेलाइट अलग अलग चैनल के अलग अलग सैटेलाइट हैं, समझ में आया। तो ये इसका कुछ ऐसे होता है, अर्थ के साथ ही ये घूमती है। आगे हम बात करेंगे दूसरे पोलर सैटेलाइट। अब पोलर सैटेलाइट घूमते हैं, जैसे मान के चलो अर्थ ये है, अर्थ ये है, ठीक, तो पोलर सैटेलाइट घूमेगी आपके पास कुछ इस तरीके से इस प्लेन में, मतलब ये आपके पास इक्वेटर है तो इक्वेटर प्लेन के परपेंडिकुलर, और ये यहां पे ऐसे नॉर्थ टू साउथ घूम रही है पोलर सैटेलाइट, पोलर सैटेलाइट, और ये करीब 500 से 800 किलोमीटर पे घूमती है, 500 टू 800 किलोमीटर की हाइट पे घूमती है, ठीक है। तो ये आप इसे मान के चलें कि वेदर को स्टडी करना है, जो पास से जो चीजें देखी जा सके, वेदर को स्टडी करना है, या स्पाई रखनी है कहीं पे, जैसे मान के चलो किसी जासूस पे, या अपन को देखना है कि भाई पाकिस्तान या नेपाल या चाइना या भूटान या जो भी कंट्री आप जो है मानते हैं, उस कंट्री को आपको जो है नजर करनी है, पाकिस्तान वालों को भारत वालों पर नजर करनी है, तो वो क्या करेंगे, पोलर सैटेलाइट का ही जो है इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये कम हाइट पे यहां से जो पास का दुश्मन का एनिमी का जो इमेज है वो आसानी से और तरीके से लिया जा सकता है, ठीक है। आ, तो ये अपना 500-800 किलोमीटर पर घूमती है और जो है इसके जो ये यूजेस है, और इस ये मैंने सारी चीजें आपको बताई। तो इसके देखो ये अर्थ के अर्थ का जो अर्थ की जो रेडियस है वो 6400 किलोमीटर है, ठीक है, और इसके हिसाब से ये वाली वैल्यू तो बहुत छोटी है, तो हम ऑर्बिटल वेलोसिटी में वो रूट जी आर वाला फॉर्मूला इस वाले केस में लगा सकते हैं। I hope आपको ये सारी बातें समझ में आ रही होंगी। अभी हम बात करेंगे, अभी हम बात करेंगे भाई देखो जरा टोटल एनर्जी ऑफ सैटेलाइट। तो बेसिकली टोटल एनर्जी का मतलब होता है कि जब एक सैटेलाइट घूम रही होती है उसको टोटल कितनी एनर्जी है। तो टोटल एनर्जी की जब भी हम बात करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी टोटल यही होता है। Total energy is the sum of kinetic energy and potential energy. तो पोटेंशियल एनर्जी बेसिकली हमने अभी इतनी निकाली है, और काइनेटिक एनर्जी देखो अभी हमने कितनी निकाली है, One by two half M V, मतलब हाफ एम वी स्क्वायर होता है। अब we not की वैल्यू ये थी, तो अगर मैं we not का स्क्वायर करूंगा तो ये स्क्वायर रूट हट जाएगा, है कि नहीं, हट जाएगा। तो u plus के करेंगे तो यहां से आप देखो u की value minus G M upon two R आ रही थी और उसकी value plus one by two G M upon R आ रही थी। ये आप ऐसे मान के चलो कि ये है वन और ये है वन बाई टू, वन में से वन बाई टू जाएगा तो कितना बचेगा, वन बाई टू, लेकिन वन माइनस का है तो आंसर भी माइनस का आएगा। तो ये एनर्जी आ रही है, इस एनर्जी को हम बोलते हैं टोटल एनर्जी। अर्थ की सॉरी जो सैटेलाइट जो घूम रही है उसकी टोटल एनर्जी कितनी है, minus one by two G M M upon R. Minus sign बता रहा है कि ये जो है ना सैटेलाइट पे अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है, it is bound towards the earth, ठीक है। अब नेक्स्ट आती है बाइंडिंग एनर्जी। क्या आती है? Binding energy. अब सर ये बाइंडिंग एनर्जी क्या होता है कि देखो अर्थ, अर्थ के अराउंड सैटेलाइट घूम रही है, ठीक है। अब तो इसका मतलब है अर्थ सैटेलाइट को जो है बांध के रखे, पकड़ के रखे अपने अट्रैक्शन फोर्स से। नेगेटिव साइन वही तो बता रहा था। तो बाइंडिंग एनर्जी हम उस एनर्जी को बोलते हैं कि भाई वो एनर्जी जो कि सैटेलाइट को ग्रेविटेशनल फील्ड से या ऑर्बिट से बाहर निकालने के लिए जरूरी है, उसको हम बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। तो मान के चलो कोई सैटेलाइट जो घूम रही थी उसके पास कितनी टोटल एनर्जी थी, minus one by two G M upon R. हम चाहते हैं कि अभी अपने जो है ऑर्बिट में ना घूमे, इसका टाइम पीरियड पूरा हो गया, अब इसको बाहर भेजना है, तो हम क्या करेंगे, उसको इतनी एनर्जी और दे देंगे। तो minus G M M upon two R, ये माइनस की वैल्यू थी, हम इसको इतनी एनर्जी दे देंगे, तो ओवरऑल जो टोटल एनर्जी उसके पास हो जाएगी जीरो। जीरो का मतलब है कि ये अब इस पर अट्रैक्शन फोर्स नहीं लग रहा है और अब हमारी वो satellite out of the orbit जा सकती है, ठीक है। और मेरे हिसाब से अब आप भी हमें छोड़ के <laughs> अभी नहीं जाओगे, है ना। अभी अपन को केपलर लॉ पढ़ना है। अब देखिए केपलर लॉ बेसिक सी बात है भाई, जल्दी ही हम जो है इसको फिनिश करने वाले हैं। Kepler law of planetary motion, देखो बेसिकली प्लेनेट के मोशन को स्टडी करने के लिए केपलर ने तीन लॉ दिए, और उन तीन लॉ में क्या कहा, पहले लॉ में केपलर ने यह कहा कि अर्थ जो है वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमती है। पहले लोग पूरी तरह से उसको गोल गोल मानते थे, लेकिन वो कैसा है, इलिप्टिकल ऑर्बिट है। और उसने कहा कि जो बाकी के जो सभी प्लैनेट्स हैं वो कुछ इस तरीके से हैं कि सन को आप इलिप्स के दो फोकस में से एक फोकस पे कंसीडर कर सकते हैं और बाकी के प्लेनेट को जिस तरह से चक्कर लगा रहे होते हैं, ठीक है। जब जब प्लेनेट दूर होता है तो हम इस पोजीशन को बोलते हैं एपीहीलियन। जब प्लेनेट सबसे दूर होता है सन के तो हम उसको बोलते हैं एपीहीलियन, और जब प्लेनेट सबके सब सन के सबसे पास आ जाता है तो हम उसको बोलते हैं पेरीहीलियन। पास मतलब पेरी, पास मतलब पेरी, तो पेरीहीलियन, हीलियम मतलब सन से बोला जाता है, ठीक है। तो ये बातें मतलब ये जो लॉ ऑफ, इसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ इलिप्टिकल ऑर्बिट या लॉ ऑफ ऑर्बिट, ठीक है। ये केपलर का फर्स्ट लॉ था। अब इसके बाद केपलर ने दूसरी और जरूरी बात कही कि भाई जब भी कोई प्लेनेट, इसको मैं ऐसे मान लेता हूं कि ये मान के चलो ये क्या है, ये सन है। केपलर ने कहा कि जब भी कोई प्लेनेट घूमता है ठीक। तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई यहां पे होगा तो जो है सन से सबसे दूर होगा, यहां होगा सन के सबसे पास में होगा। तो केपलर ने यह कहा कि जब कोई प्लेनेट घूमता है तो उस प्लेनेट की जो वेलोसिटी है, ये जो इसकी जो वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी बदलती है। जब ये सन से सबसे दूर होगा तो उसकी वेलोसिटी कम होगी, जब ये इसके पास में आ जाएगा तो इसकी वेलोसिटी अपने आप बढ़ जाएगी, समझे। ये बात केपलर ने कही। और यहां से केपलर ने एक जरूरी बात यहां पे कंक्लूजन करी। क्या कहा केपलर ने? केपलर ने ये कह दिया, जैसे मान के चलो मैं आपको बता दूं कि ये मेरे पास एक इस तरह का पाथ हो गया इसका, ठीक है। तो केपलर ने कुछ ये कह दिया कि मान के चलो कि अगर ये सन है, मैं यहां से देखूं तो यहां पर तो इसकी वेलोसिटी कम होगी, ठीक, और यहां से मान के चलो यहां से यहां तक जाने में इसको लगा टाइम कितना, इसको लगा टाइम डेल टी, ठीक है। यहां पे कुछ डिस्टेंस हो गई आर वन वेक्टर, या जैसे मानो यहां पे कुछ पोजीशन हो गई इसकी आर वेक्टर, ठीक है, यहां पे कुछ are to vector, तो ये वाली पोजीशन कितनी हो गई डेल आर वेक्टर। इन दोनों के बीच के जो डिस्प्लेसमेंट हो गई वो कितनी हो गई, डेल आर वेक्टर हो गई ना। तो उसने कहा कि एक्चुअल में क्या है कि जब आप दूर हो गए ना तो इसकी वेलोसिटी कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि नेचर में ना सारी चीजें फिक्स हैं। क्यों? जैसे मान के चलो कि अगर आप जो है जब ये इसके पास में आ जाएगा तो उसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, और वेलोसिटी के बढ़ने से क्या होगा कि अब जो वेलोसिटी के बढ़ने से क्या होगा कि भाई ये ना जितना एरिया, जितना ओवरऑल एरिया इसने पहले कवर करा था यहां पे, उतना ही ओवरऑल एरिया इस डेल्टी टाइम में यहां पे कवर करेगा। That means आप देखें एरिया, एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, यही नॉर्मल सी बात है, one by two base into height है कि नहीं। एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर हम देखें तो उसने कहा कि जैसे मान के चलो कि यहां पे वेलोसिटी कम क्यों है, यहां पे वेलोसिटी कम इसलिए है क्योंकि ये वेलोसिटी कम होगी ना तो इसका एरिया, और यहां पे वेलोसिटी बढ़ानी है तो उतने टाइम में एक्चुअल में क्या है, क्योंकि ये डिस्टेंस पास में है ना, ये डिस्टेंस पास में, तो क्योंकि जो प्लेनेट है वो बराबर एरिया कवर करेगा, इसलिए नेचर इसकी जो वेलोसिटी है वो बढ़ा देता है, है कि नहीं। अदरवाइज क्या होता कि ये भी उतनी ही डिस्टेंस कवर कर पाता, मान के चलो ये भी अगर सेम वेलोसिटी तो ये भी उतनी कवर कर पाता, तो यहां पे तो एरिया कम कवर हो पाता, और यहां पे एरिया होगी उसकी लेंथ ज्यादा है तो ज्यादा कवर हो जाता। तो हम बोलते हैं कि भाई इसने केपलर ने कहा कि भाई throughout the motion around sun जो एरियल वेलोसिटी है, मतलब एरिया स्वीप करने की, एरिया कवर करने की जो वेलोसिटी है वो कैसी है, कांस्टेंट है। किसकी कांस्टेंट है? किसी भी प्लेनेट की, चाहे वो अर्थ हो, चाहे वो जुपिटर हो, चाहे वो कोई और प्लेनेट हो, ठीक है। नाउ तो इस चीज को मैंने आपको समझाया कि एरियल वेलोसिटी जो है सन के अराउंड किसी प्लेनेट की वो कैसी है, सेम है। मान के चलो इसको हमें प्रूव करना होता है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, बेसिकली हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल आसान होता है ज्यादा, तो हम लगाया फॉर्मूला होता है one by two base into height. मान के चलो आप अभी सन पे हो, इस पॉइंट को ओ नाम दे दिया, और इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपकी जो पोजीशन वेक्टर है वो ओरिजिन से वो है आर वेक्टर, ठीक है, और आप इस पॉइंट पी पे हो, उसके बाद आप पॉइंट पहुंच गए पी डैश पे, तो आपको टाइम लगा डेल टी, और आपने पहले आर आर वन पे थे फिर are to पे, तो मान के चलो आपको आपने जो डिस्प्लेसमेंट कवर कर ली वो कर ली डेल आर। अब मान के चलो कि भाई ये डिस्टेंस ना बहुत ज्यादा कम है, तो हम ये मान सकते हैं कि इन दोनों में से ये 90 डिग्री बन रहा होगा, क्या बन रहा होगा 90 डिग्री, और ये बन रहा होगा थीटा एंगल। मैंने क्या माना कि देखो सर ये 90 डिग्री पे नहीं है अभी, आप मुझे झूठ बोल रहे हैं। हाँ बिल्कुल, मैंने यहां पे अज्यूम करा कि अगर ये डिस्टेंस बहुत पास में है तो ये अगर ये ऐसा है एकदम, तो ये हम इसको 90 डिग्री अज्यूम कर सकते हैं। तो भाई ये क्या बन गया, ये बन गया बेस, और ये क्या बन गया, ये बन गया हाइट, ठीक है। तो one by two base into height, तो बेस तो मैं लगा दिया आर वेक्टर, और हाइट क्या है पीपी वेक्टर या पीपी डैश, है ना कि नहीं, पीपी डैश, पीपी डैश, ठीक है। पीपी डैश क्या है, PP dash is del R vector, बिल्कुल लिख दिया। तो अब डेल आर वेक्टर क्या होता है सर, तो देखो एक्चुअल में वेलोसिटी को मैं लिख सकता हूं ना del R upon del T, तो मैंने ये लिख दिया। अभी देखो जरा, तो यहां से डेल आर की वैल्यू क्या निकल सकती है, डेल आर की वैल्यू क्या निकल सकती है, डेल आर की वैल्यू निकल सकती है V vector into del T. भाई फॉर्मूला होता है सिंपल से बात, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। अब डेल आर की वैल्यू क्या होगी, del V upon del T. अब यहां से समझो कि आपने पढ़ा है P is equal to M V होता है, तो यहां से आप ये समझो कि V की जगह आप क्या लिख सकते हो, V की जगह आप लिख सकते हो P upon M, ठीक है। ये मैं नहीं, बुक्स तो करा रही है तो आपको प्रूफ तो करना ही पड़ेगा। अब देखो डेल आर वेक्टर को आपने क्या लिखा, V की जगह P upon M, momentum का फॉर्मूला होता है, तो P upon upon M into del T। तो डेल आर मतलब ये वाले फॉर्मूले में तो one by two R vector, PP dash की जगह मैं यहां पे लिख सकता हूं, पीपी डैश की जगह मैं यहां पे लिख सकता हूं डेल आर वेक्टर, और इस डेल आर की जगह आप लिखेंगे यहां पे P vector, P vector upon M into del T. अब समझो जरा, ये तो आपने निकाला था del A vector. Del A vector basically area के पास हमने डायरेक्शन जो प्रोवाइड कराई है कि फिक्स डायरेक्शन में ही जा रहा है, इसको हमने इसलिए बोला del A vector, otherwise area एक स्केलर क्वांटिटी की तरह भी हम ट्रीट करते हैं। R, del R vector, del R की वैल्यू हमने ये पुट कर दी। अभी समझो जरा यहाँ पे कि मैं इसको क्या लिख सकता हूं कि ये जो m को मैंने साइड में खिसका दिया तो ये हो गया वन बाय टू एम, और r cross m मैं इसको लिख सकता हूं। अब आप मुझे बताओ r cross P, sorry r cross P क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम। देखो r cross F क्या होता है, एंगुलर फोर्स मतलब टॉर्क। इसी तरह से r cross P क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम। और इस, आप ये देख रहे हैं कि यहां पे जो डेल टी लिखा था इसको मैं नीचे पहुंचा दिया, नीचे पहुंचा तो ये बन गया del A vector upon del T, मतलब change in area upon change in time, इसको मैं बोलता हूं एरियल वेलोसिटी। तो areal velocity is equal to हो गया एल अपॉन टू एम, ठीक है, क्या हो गया एल अपॉन टू एम, ठीक। एल क्या है, एंगुलर मोमेंटम। देखो अर्थ पर आ, या जो भी प्लेनेट घूम रहा है सन के अराउंड, क्या उस पर कोई एक्स्ट्रा टॉर्क तो नहीं लग रहा, एक्सटर्नल टॉर्क तो एक्स्ट्रा नहीं लग रहा, जो पहले जिस लग रहा था वही है, है कि नहीं। तो हमने बोला कि जब कोई एक्सटर्नल टॉर्क नहीं लगता तो जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो कांस्टेंट होता है, और जब बॉडी घूम रही है तो मास जो अर्थ का है वो भी बदल नहीं रहा। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि एंगुलर मोमेंटम और मास ऑफ प्लेनेट दोनों ही कैसे हैं, फिक्स हैं। अगर ये दोनों फिक्स हैं तो हम बोल सकते हैं कि जो एरियल वेलोसिटी है कैसी है, ये कांस्टेंट है। तो इस तरह से हम प्रूव भी कर देते हैं इसके सेकंड लॉ को, ठीक है, केपलर के। अब केपलर का इसके बाद जो थर्ड लॉ होता है वो कुछ ये कहता है, केपलर का थर्ड लॉ ये कहता है आ, कि भाई जो जो टाइम पीरियड जो लग रहा है, मैं आपको यहां पे बताऊं, केपलर का थर्ड लॉ ये कहता है, कहां गया हमारे पास, चलो ऐसे बता देता हूं कि जो भी टाइम जो लगेगा ना रिवॉल्यूशन में, तो ये जो टी स्क्वायर होगा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आर क्यूब के। जैसे मान के चलो आर क्यूब मैंने किसको बोला कि जैसे ये सन है, ठीक है, तो इसको मैंने नाम दिया सेमी मेजर एक्सिस। कितनी, सन से लेके इस एंड तक की डिस्टेंस को मैंने नाम दे दिया सेमी मेजर एक्सिस, ठीक है। तो एक्चुअल में जो टाइम पीरियड का स्क्वायर, केपलर ने कहा कि टाइम पीरियड का स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा cube of cube of semi major axis, ठीक है, मतलब T square directly proportional to R cube. अभी हम इस चीज को प्रूव भी कर सकते हैं, मतलब अगर मुझे टाइम पीरियड निकालना है तो मैं इस फॉर्मूले से निकाल सकता हूं, ठीक। प्रोपोर्शनल साइन हटा के मैं के लिख दूंगा यहाँ पे, तो कैसे बनेगा ये भी बता देता हूं। देखो जब भी कोई प्लेनेट घूमेगा तो सेंट्रिपेटल फोर्स लगेगा, सेंट्रिपेटल फोर्स लगेगा, क्यों लगेगा, क्योंकि उस पर ग्रेविटेशन फोर्स लग रहा होगा, तो M V square upon R G M M upon R. अब वी का फॉर्मूला होता है two pi R upon T. देखो वेलोसिटी का फॉर्मूला है भाई कितनी जो है, या डिस्टेंस, मैं इसको स्पीड कंसीडर करता हूं, ठीक है, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस कितना two pi R upon T, तो टू पाई आर क्या है, two pi R upon T है क्या नहीं, तो मैं इसको क्या लिखूंगा, आर को मैंने अच्छा आर से मैंने इसका आर स्क्वायर कैंसिल करा और एम से मैंने इसको कैंसिल करा, तो मैंने क्या लिखा V square is equal to G M upon R. इसके बाद देखिए जरा, मैंने अभी बताया कि we square, तो वी की value two pi R upon T का whole square G M upon R ये आ गया। अब इसको मैंने सॉल्व करा यहाँ पे पूरा four pi square R cube, इस तरह से मैंने देखा, थोड़ा सेपरेट करने के बाद मुझे ये वैल्यू मिल गई। इतना तो हम देख ही सकते हैं खुद से, ठीक ना। अभी टी स्क्वायर, इस पूरी वैल्यू को मैंने बोला कि ये वैल्यू कांस्टेंट है। क्यों कांस्टेंट है सर, इसका रीजन हमें बता दो। देखो ये वैल्यू कांस्टेंट इसलिए है क्योंकि फोर नंबर है, कभी बदलेगा नहीं, पाई वैल्यू है, कभी बदलेगी नहीं, capital G universal gravitation constant, चाहे अर्थ पे चाहे ब्रह्मांड में कहीं चले जाओ उस कैपिटल जी की वैल्यू नहीं बदलेगी, ठीक है। Capital M mass of sun नहीं बदल रहा है, तो जब कोई चीज नहीं बदल रही है तो के आर क्यूब, तो इसलिए हमने इस, इसको क्या मान लिया, कांस्टेंट के, तो K R cube is equal to T square. अभी समझो T square is equal to K R cube सीधा करके लिख दिया, के क्या है, कांस्टेंट है, इसकी जगह हमने लगाया प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, तो इस तरह से हमने इसको प्रूव कर दिया। ये जो के है इसकी वैल्यू होती है two point nine seven ten to power minus nineteen second square upon metre cube. ये second square upon metre cube कैसे बना, के को मैंने यहां छोड़ा, आर क्यूब को नीचे ले जाऊंगा तो टी स्क्वायर का सेकंड स्क्वायर, आर क्यूब नीचे मतलब मीटर क्यूब नीचे, ऊपर भेज देंगे तो मीटर का माइनस क्यूब आ जाएगा। तो भाई ये थी हमारी एक कोशिश ताकि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे समझ में आ जाए। अगर आपको चाहिए इस चैप्टर के डाउनलोड, इसके नोट्स आसान भाषा में, तो आप क्या करेंगे, शॉर्ट नोट्स के लिए जो हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, चैनल का नाम है Abhishek Sahu Sir Physics, तो मुझे तो वहां पे डाउनलोड कर लेना। और हाँ, कमेंट सेक्शन में आपका इंतजार कर रहा हूं, कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कितनी समझ में आई और जो मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि आपको इस चैप्टर में मजा आ जाएगा वो पूरा हुआ कि नहीं हुआ। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो आपके काम आई और बाकी बच्चों के भी काम आए या इस चैनल की ओर आपको कुछ कंट्रीब्यूशन हो जाए तो, या आप मेरी कुछ मदद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर से शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ दबा करके, सो that मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी कि हाँ भाई बच्चे जो है आगे बढ़ा रहे हैं चीजों को। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video, thank you.